और ये जो एपिसोड है यार, इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं हमारा मेन कैरेक्टर जो होता है, वो मतलब कि उन दोनों एल्फ्स के ऊपर जो कि हमारी लिन और शियो जैसे दिख रही होती है, उन दोनों के ऊपर कूद जाता है। हम हमें कहता है, लिन, मेरी बाबू, मेरी जान, मैंने तुम्हें कितना ज़्यादा मिस किया यार, मुझे नहीं पता था कि तुम अपने बाबू को यहाँ सपोर्ट करने के लिए यहाँ तक आ जाओगी क्या? पर लेकिन तभी हम देखते हैं लिन उसको ज़ोर से धक्का देती है कि तुम एक लो लेवल के एल्फ, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई एक रॉयल लेवल के एल्फ के ऊपर मतलब कि झपटने की, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई, लगता है तुम मरना चाहते हो। हम हमें कहता है, अरे मैया, ये हो क्या रहा है, एक मिनट, कहीं ये कहीं ये लगता है इस दुनिया की लिन तो नहीं है यहाँ। भगवान यार ये सारा आखिरकार माजरा है क्या? हम देखते हैं सिस्टम उन दोनों को नाम बताता है कि ये जो है ये होली मैसेंजर है समझे, और दूसरी वाली जो है जो शियो वो एक होली हीलर है समझे, और ये दोनों हाई लेवल की एल्फ है। हम आर्मी देखता है ये हो क्या रहा है, सिस्टम मुझे पूरी बात बता। सिस्टम उसको पूरी बात बताता है। वो कहता है एक्चुअली क्या है कि ये जो रियून्स जो है ये भी एक्चुअली एक छोटी सी दुनिया ही है जो कि पृथ्वी पे ही है समझे। पृथ्वी का एक छोटा सा हिस्सा एक रियून्स के अंदर एक छोटी दुनिया के अंदर कन्वर्ट हो गया, तो जिसके कारण क्या जो इन्वायरमेंट एयर वगैरह एवरीथिंग जो वो पृथ्वी की है। तो बेटा यहाँ पे जो लोग जो है ना वो भी पृथ्वी की तरह ही है, हैं बस शक्लें सबकी एक है, बस ब्लड लाइन वगैरह जो बॉडी शेप वो सब थोड़ा सा अलग है, मतलब कि इनकी जो रेस है वो अलग है, बाकी इनका फेस वगैरह एवरीथिंग तुम्हें अगर कभी कभार एक जैसा दिखे ना तो कभी कंफ्यूज मत होना क्योंकि ये दूसरी दुनिया के है। हम हमें कहते हैं अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है मैं समझ आ गया। देखते हैं सीओ जो होती है वो हमारी क्या बोलते हैं जनरल के पास आती है, मूफाई के पास। वो कहती है मूफाई हमारी क्वीन जो है वो इस वक्त सर्कुलेशन में है, तुम्हें पता ना, तो इस वक्त हमें टेंपल में जाके सिल्वर ट्री को जाके प्यूरिफाई करना है जल्द से जल्द। ये सुन के वो कहती है हाँ ठीक है मैं समझ गई, टेंशन मत लो, ये हमारा काम है। हम देखते हैं फिर वो कहती है कि पर लेकिन तुम हमारे साथ नहीं आओगे। हम हमें कहते हैं क्या मैं मैं क्यों नहीं? तभी हम देखते हैं मतलब कि टेंपल के अंदर का सीन जहाँ पे हम देखते हैं प्यूरिफिकेशन होली ट्री को यानी कि सिल्वर ट्री को देखते हैं जहाँ पे दो लड़कियां ऑलरेडी उसे प्योरीफाई कर रही होती है। हम देखते हैं एक कहती है कि मिस्टर मुफाई मिस मुफाई आप यहाँ आ गई। दूसरी वाली कहती है आप इस लो लेवल एल्फ को यहाँ रख के क्या कर रही हैं? वो कहती है एक्चुअली क्या है कि ये मेरा स्लेव है और तुम्हें पता है मेरे बाकी स्लेव जो है वो सारे के सारे ऑलरेडी मारे जा चुके हैं, सो इसलिए अब ये मेरा नया स्लेव है। इस इस स्लेव का कोड है 420 और वैसे भी ये बहुत पावरफुल बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो मुझे इसकी जरूरत चाहिए, वैसे भी मुझे अपनी रेस को आगे बढ़ाना है समझे। अमामी कहता है यार मेरा नाम है यार, मेरा एक नाम है, मेरा नाम है शेन, कम से कम यार मेरा नाम तो लिया करो यार, बस मुझे आज़ाद होने दो, उसके बाद देखो क्या हाल करता हूँ। फिर हम देखते हैं वो दोनों जुड़वा बहनें होती है एक्चुअली, ये ये दोनों भी उसी तरीके की होती हैं। वो दोनों कहती है कि वाह क्या बात है, एक और स्लेव, यानी तब तो हमारी भी भूख मिटने में आसानी होगी, हमें भी भूख लगी है। अमामी कहता है इनके इरादे देख के कुछ मैंने ठीक है ना लगे है यार, ये दोनों है तो मतलब कि क्यूट सी जुड़वा बहनें एकदम उन दोनों की तरह ही है, पर मुझे इनकी पर्सनालिटी बहुत डिफरेंट लग रही है। हम देखते हैं फिर वो लोग वहाँ पे उस ट्री को प्यूरिफाई करना शुरू करते हैं। उन्हें उनके प्यूरिफिकेशन का तरीका ये होता है कि वो वहाँ पे गाना गाते हैं। हम हमें कहते हैं कुछ तो गड़बड़ है, मुझे इस ट्री के अंदर कुछ तो गड़बड़ लग रही है, मुझे देखने दो। हम हमें अपनी अपनी बेसिक पावर का इस्तेमाल करते हुए अपनी देखते हैं कि उस ट्री के अंदर जड़ों के अंदर बहुत सारे अंडे लगे होते हैं। हम हमें कहते हैं मुझे इनके अंदर से दिल की धड़कनें महसूस हो रही है, एक मिनट एक मिनट, इनके ऊपर हॉर्न भी है, सींग भी एक मिनट, इनके कांटेदार, कहीं एक मिनट, ये तो डीमन है, ये तो डीमन एक्स है। हमारा मेन चिल्ला के कहता है, अरे तुम तीनों नालायक हो, अरे इस पेड़ के अंदर तुम लोग पावर देना बंद करो, तुम लोग इस पेड़ के अंदर जो अंडे हैं डीमंस के, तुम उनको पावर दे रहे हो। सुन के हम देखते हैं जनरल कहती है, ऐसा कुछ नहीं है, हम लोग इस हम अपनी इस होली ट्री को प्योरीफाई कर रहे हैं, जिससे ये डीमंस की पावर को सप्रेस करके रख सके। हम हमें कहता है, ऐसा कुछ नहीं है। तभी हम देखते हैं, वो अपने अपने पावर से फिर अपनी फिर से पावर का इस्तेमाल करते हुए देखता है कि अंडे जो है वो हैच हो जाते हैं, उनके अंदर से डीमन बाहर निकलने लगते हैं और वो उनके ऊपर अटैक करना बढ़ जाते हैं। वो लोग कहते हैं कि माय गॉड अचानक से इस ट्री के अंदर से ये मतलब कि क्या बोलते हैं डीमंस बाहर आ गए। यार, हम तो सक्सेसफुली क्या बोलते हैं, पूरी तरीके से सक्सेस हो गए थे आखिरकार। हमने ट्री को पूरी तरीके से मतलब कि प्योरीफाई कर दिया था। हम हमें वहाँ पे अपने चेन्स को तोड़ता है। वो कहता अब मैं और ज़्यादा देर होल्ड बैक नहीं कर सकता, मुझे जल्द से जल्द कुछ करना होगा। अब बा, बारी है पॉइंट कमाने की। हम देखते हैं मामा आता है और उन तीनों को बचा लेता है और अपनी थंडर एरो से उन सभी डीमन के ऊपर अटैक करता है, उन सभी डीमंस को मार देता है। ये देख के वो लोग कहते हैं ओ माय गॉड ये ये स्लेव तो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, सच में हमने इसे कुछ ज़्यादा ही अंडर एस्टिमेट कर लिया। तभी हम देखते हैं जनरल जो होती है मोफाई, वो उस पूरे पेड़ को ही जमा देती है, जिसके साथ साथ वो डीमन भी जम जाते हैं। वो कहती है मैंने इनको जमा दिया है, मुझे नहीं पता था कि ये पेड़ के अंदर अंडे हैं जिसके कारण डीमंस बाहर निकलेंगे। हम हमें कहता है तुमने इस पेड़ को जमा के बड़ा अच्छा काम किया, पर लेकिन मैं ये पूछना चाहता हूँ क्या ये पेड़ आज से पहले भी क्या कभी ऐसा करता था और इस पेड़ के बाद आखिरकार कोई आता था जिसके कारण ये सब कुछ होता था? ये सुन के वो बताती कि नहीं ऐसा नहीं है, एक्चुअली जो हमारी एल्फ टेरिटरी जो है इसके ऊपर एक बैरियर लगा हुआ है जिसके कारण कोई भी डीमन हमारे अंदर यहाँ पे नहीं आ सकता, समझे। तो ये डिफिकल्ट है कि अगर कोई डीमन आके ये सब कुछ करे, समझे। पर हाँ ऐसा हो सकता है कि क्या पता कोई हमारे क्या बोलते हैं इंपीरियल फैमिली में से या फिर हमारे मतलब कि कोई हमारे हमारे में से कोई एक बंदा हो सकता है जो कि यहाँ के मतलब कि ज़बरदस्ती जानबूझ के ये सब कुछ कर रहा हो, हम्म, जिसने इस इनोसेंट ट्री के ऊपर ये सब कुछ किया हो। तभी हम देखते हैं वहाँ पे दोनों मैसेंजर्स आ जाती है। हम देखते हैं लिन कहती है कि अनफॉर्चुनेटली हमें एक न्यूज़ मिली है बैटल फील्ड से, हमारे जितने भी हाई लेवल के एल्फ जो हैं वो सारे सारे वहाँ पे मारे जा चुके हैं, घायल है, उन्हें हमारी मदद की जरूरत है। ये सुन के वो कहती है क्या? तभी हम देखते हैं शिव उनको पूरा बताती है कि एक्चुअली जो व्हाइट कलर जो है वो हमारी एल्फ टेरिटरी है और जो रेड कलर में जो है वो है डीमन टेरिटरी। हमारे बीच में हमेशा से सदियों से वार चलती है ये एक दूसरे की टेरिटरी को लेके, पर लेकिन इस बार जो सिचुएशन जो है वो बहुत ज़्यादा हाथ से निकल रही है। वही तुम्हें पता है ना हमारा जो होली लैंड जो है मतलब कि ये हमारा एल्फ लैंड ये बहुत अब थोड़ा कमजोर पड़ता जा रहा है और हमें जल्द से जल्द अपनी अपनी पावर को बढ़ाने के लिए हमें अपने सपोर्ट की जरूरत होगी। हमें कहता है बाप रे, क्वीन जो इस वक्त सर्कुलेशन में है जिसकी पावर बहुत ज़्यादा है और मैं देख सकता हूँ इनके खुद के घर के अंदर ही यहाँ पे डीमंस घुसे जा रहे हैं और ये बाहर के डीमन को संभाल रहे हैं, यानी कि इनके घर के अंदर ही दुश्मन इनके घुसे पड़े हैं यार। इनका जो एल्फ किंगडम जो है इसकी सिचुएशन बहुत ज़्यादा बुरी हो रही है, ये बहुत ज़्यादा सफरिंग से गुजर रहे हैं। आ, अगर मैं इनकी मदद करूँ फ्रंट लाइन पे जाके हाई एल्फ द्वारा तो मैं हाँ मैं वैल्यू पॉइंट को ऑब्टेन कर सकता हूँ, जिससे क्या है कि मुझे बहुत ज़्यादा क्या बोलते हैं वो सेकंड एवोल्यूशन स्टेज का फ्रेगमेंट मिल सकता है। ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। हम हमें कहता है टेंशन क्यों ले रही हो, भले ही मैं एक लो लेवल का एल्फ ऊपर, लेकिन ये मत भूलो मेरी स्किल मेरी पावर एक हाई लेवल एल्फ से कम नहीं है, समझे। तो मुझे एक क्या बोलते हैं जनरल के रूप में प्रमोट कर दो एक हाई लेवल के रूप में। ये सुन के वो लोग कहते हैं क्या ऐसा आज तक कभी जिंदगी में नहीं हुआ है, हम लोग हमेशा से ऐसे फीमेल्स को ही प्रमोट करते आए हैं आज तक ज़िंदगी में कभी हमने मेल ऑफिसर को कभी भी प्रमोट नहीं किया। मैं कहता है कम ऑन यार, मेरा वैल्यू पॉइंट जो है वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा यार अस्सी के पास है। तो भी ये लोग मुझे प्रमोट नहीं करे, कोई बात नहीं, इनको मैं अपनी पावर दिखाऊँगा। हमें बताया जाता है कि जिसके जो साठ परसेंट जो पॉइंट होते हैं ना, साठ पॉइंट वो एक लो लेवल होता है और साठ से सत्तर जो होते हैं वो एक मिडिल स्टेज के होता है और जो क्या बोलते हैं अस्सी से लेकर नब्बे तक के जिसके पॉइंट होते हैं वो एक हाई लेवल का एल्फ माना जाता है और जिसके नब्बे से ऊपर होते हैं, नब्बे से सौ के पार, उसको हम क्वीन मतलब कि हाई लेवल का यानी कि किंग लेवल का एल्फ कहते हैं। कहते हैं जो मोफाइज होती है वो अपने उनमें कहती है वैसे भी ये मेरा सर्वेंट है, हम्म इसकी बैटल टेक्निक में देखिए ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है, इसकी एबिलिटी हमारे लिए बहुत ज़्यादा पावरफुल है, पर फिलहाल अभी ये लो लेवल का है, पर फिर भी इसकी जो पावर, इसका ऑल ओवरऑल जो पावर लेवल पोटेंशियल पॉइंट जो है वो हमारे बराबर है। हम्म सच में ये मेरी रेस को बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाने में मदद करेगा, मेरी बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट भी करेगा मेरी पावर को बढ़ाने में। अब तो मैं तो रुक भी नहीं सकती। तभी हम देखते हैं मोफाई कहती है कि कि तुम हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो, तुम्हारी पावर हमारे बहुत काम आएगी। क्यों ना कैसा रहेगा, तुम एक हाई लेवल पे प्रमोट तो कर देंगे पर लेकिन तुम्हें उसकी जानकारी भी है। हम देखते हैं दोनों जुड़वा बहनें कहती है हाँ प्लीज़ तुम हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, कैसा रहेगा कि तुम हमारी पावर बढ़ाने में एक्चुअली हमारी मदद करो यार, हम हम लोगों की। तुम हाई लेवल पे तो प्रमोट हो जाओगे पर तुम क्या ही कर पाओगे, इसलिए तो तुम हमारी पावर बढ़ाने में मदद करो। चलो हम लोग करते हैं। अब हमें कहता है wait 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 wait, नहीं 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 आप प्लीज़, मैं थ्रीसम करने के अभी काबिल नहीं हूँ, मेरा वैसा भी घोड़ा बहुत ज़ोरों से दर्द कर रहा है, मैं, मैं यार यहाँ आए हुए भी दो दिन भी नहीं हुए होंगे। हम हमें कहते हैं कैसा रहेगा, मेरे पास एक मैजिकल ट्रिक है जिससे मैं तुम लोगों के शरीर में पावर डाल सकता हूँ, जिससे तुम लोग बहुत खुश हो जाएगी, तुम्हारी पावर, तुम्हारे शरीर में पावर भी आ जाएगी। वो अपने मन में कहता है मुझे किसी तरीके से अपने आप को डिफेंस करना होगा यार। हम हमें कहता है तुम टेंशन मत लो, ये देखो ये एक सीक्रेट टेक्निक है जो कि मेरे वाइफ के ग्रैंडफादर ने मुझे सिखाई थी, इसलिए मैं बिना मतलब कि अपनी पावर को तुम्हारे अंदर मतलब कि प्लान शेयर किए बिना ही मैं तुम्हारे अंदर पावर दे सकता हूँ। हम हमें कहता है मुझे पता है मुझे किस हिसाब से क्या करना है। ये सुन के वो लोग कहते हैं अच्छा वाइफ, इसका मतलब है तुम शादीशुदा हो और तुम हमारे जनरल को धोखा दे रहे हो और तुम हमारी बात नहीं मानोगे। तुम्हें पता है हम हम क्या करते हैं अगर कोई हमारी बात नहीं मानता, हम ज़बरदस्ती उसके साथ थ्रीसम करते हैं और उसकी पूरी पावर चूस लेते हैं। चलो इसको सजा देते हैं। हम हमें कहता है मुझे सजा देने से पहले अपने आप को संभालो, गोल्डन फिंगर, और वो गोल्डन फिंगर का इस्तेमाल करते हुए उनके अंदर पावर देने लगता है और उनकी पावर जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ने लगती है। उनको बहुत मतलब कि अलग सा टॉक्सिक सा फील होने लगता है कि ओ माय गॉड ये क्या हो रहा है, हाँ मेरा शरीर मुझे बहुत अच्छी लग रही है, लगता है मेरी सील टूटने वाली है। हम हमें कहता है तुम्हारी सील टूटने वाली है, अरे रे। हम देखते हैं आधे घंटे बाद का सीन जब हम को फ्रेगमेंट भी मिल जाता है। अमामेगटी कहता है मैंने कहा था ना मुझसे कभी पंगा मत लेना। आह सच में ये पहली बार है कि मैंने किसी के साथ बिना ये सब कुछ करे मैंने इनकी सील तोड़ दी है। आह चलो मुझे अच्छा लग रहा है, मेरी भी पावर बढ़ गई और मेरे को फ्रेगमेंट मिल गया है। हम देखते हैं सिस्टम कहता है आपका प्रोग्रेस सात परसेंट बढ़ चुका है। हमारा कहता है क्या सात परसेंट, अच्छा यानी दो परसेंट ही बढ़ा है, जबकि मैंने मोफाई के साथ जब किया था तो मुझे पाँच परसेंट मिला था। मैं समझ गया मिडिल और हाई का फर्क है, ये दोनों मिडिल स्टेज की बंदी है और मोफाई एक हाई स्टेज की है, यानी मुझे हाई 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 लेवल की क्या बोलती है एल्फ्स को ढूंढना होगा अपनी पावर बढ़ाने के लिए। फिर हम देखते हैं वहाँ मोफाई आती है, वो कहती है, ठीक है ठीक है, अब इनके साथ खेलना बंद करो शेंग, हमें जाना होगा बैटल फ़ील्ड में, समझे? तुम वैसे भी मेरे साथ ही रहना, मेरे पीछे रहना, मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूँगी। हम मामी कहता है, मैम, जैसा आप कहें वैसा ही मैं करूँगा मेरी मास्टर। मामी कहता है, पहले तो फ़िलहाल अभी जरा इसके साथ ही इसके, इसका कुत्ता बन के रहता है, ये मेरे लिए बढ़िया रहेगा, क्योंकि जब मैं ताकतवर मतलब और ताकतवर बन जाऊँगा, इनको अपनी रियल पावर दिखाऊँगा, तब देखो इसके साथ मैं क्या करता हूँ। इसको तो मैं बेड पे इस हिसाब से पेलूँगा कि ये याद रखेगी। फिर हम देखते हैं बैटल फ़ील्ड का सीन जहाँ पे हम देखते हैं उसके, उनके सामने ही डीमन टेरिटरी होती है। हम देखते हैं वो लोग कहते हैं कि ये डीमन रिलम है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा पावरफुल पावरफुल डीमन रहते हैं। अगर एक बार हम ये जंग जीत जाते हैं तो ये हमारे लिए अच्छा रहेगा। हमारा मेगड़ी कहता है, बाप रे यार, मेरा गोल जो है वो बस फ्रेगमेंट को कंप्लीट करना और जल्द से जल्द यहाँ से निकलना यार, और मेरे जल्द से जल्द ये प्रोग्रेस जो वो बहुत धीरे है, मुझे इस प्रोग्रेस को तेज करना होगा। हम देखते हैं, वो बताती है कि हमारा जो एल्फ लैंड जो है, वहाँ पे स्पिरिचुअल पावर होने के कारण क्या वहाँ का वातावरण वगैरह सब एकदम अच्छा है, जिसके कारण क्या वहाँ पे हमेशा कंफर्टेबल फील होती है। लेकिन यहाँ पे जो है, यहाँ पे हर वक्त केवल केवल ईविल ओरा मतलब वो वो तो ईविल ईविल चीज़ें रहती हैं, जिसके कारण क्या हर किसी को यहाँ अनकंफर्टेबल फील होता है और कोई ज़्यादा देर यहाँ टिक भी नहीं पाता। और ये डीमंस जो है, ये इसलिए तो हमारी एल्फ टेरिटरी के ऊपर कब्जा करना चाहते हैं, जिससे ये हमारी वहाँ की जो प्योरिफिकेशन पावर जो है, उसे अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सके, जिससे ये अपना पावर बढ़ा सके। और तुम यहाँ पे पहले वो मेल बंदे हो जो कि यहाँ आए हैं, पर लेकिन तुम लो लेवल पे हो तो मुझे तुम्हारी प्रोटेक्शन करनी होगी। हम हमें कहते हैं टेंशन मतलब मैं कर लूँगा। तभी हम देखते हैं उनकी नज़र जाती है सामने एल्फ पे जो कि हाई लेवल की होती है, पर लेकिन वो इंजर्ड होती है। और हम देखते हैं शियो जाती है, उनको मतलब कि हील कर रही होती है कि मैं लोगों को हील करती हूँ, आप लोग जाके बाकी एल्फ्स को बचाइए। हम देखते हैं जनरल कहती है कि टेंशन मत लो, आप आप इन सबको हील कीजिए, हम जरा इन सब चीज़ों को कंटिन्यू करते हैं। हम देखते हैं मैसेंजर होती है, वो कहती है ठीक है कुत्ते तुम मेरे पीछे आओ, मैं तुम्हें बताती हूँ कि हमें क्या करना है। होली मैसेंजर यहाँ पे मतलब कि हील कर रही है, हम जरा चल के वहाँ पे बाकी सबको देखते हैं। और हाँ तुम फ्रंट लाइन पे आगे रहोगे क्योंकि तुम्हें मरना सबसे पहले है। हम आमे कहता है साले मैंने इसका किया क्या है, मुझसे इतनी रूडली क्यों बात करी है, क्या बेटी भगा ली क्या मैंने इसकी। हम देखते हैं वो लोग बैरियर के पास जाते हैं जिसकी दूसरी तरफ़ डीमन टेरिटरी होती है। वो कहती है इस बैरियर की दूसरी तरफ़ वहाँ पे डीमन टेरिटरी है, हमें किसी हिसाब से इस बैरियर को तोड़ के उस तरफ़ जाना है, डीमंस को हराना है। तभी हम देखते हैं वहाँ पे एक डीमन आती है, वो कहती है क्या बात है, यहाँ पे कुछ और हाई लेवल के आए हैं, क्या बात है, ऐसा लगता है आज तो मेरी दावत है और ऐसा दो ही आए हैं। हम आमे कहता है वेट यार इसका चेहरा भी मुझे कहीं देखा देखा सा लगता है यार, ये तो मेरी फ़र्स्ट वाइफ डीमन क्वीन के चेहरे जैसे मिल रही है यार। ये सुन के वो कहती है मुझे तुम्हारी हिम्मत कैसी है मुझे किसी और से कंपेयर करने की, मैं एक नोबल डीमन हूँ समझे, मेरे जैसी कोई नहीं है, मैं एक कमांडर हूँ। तभी हम देखते हैं लिन जो होती है वो उसके ऊपर अपने मैजिकल एरो से उसके ऊपर अटैक करती है कि अपनी बकवास बंद करो समझे, आज तुम यहाँ मरोगी। हम देखते हैं वो कहती है ओह तुम्हारे ये बेकार से सुइयाँ आखिरकार ये मेरी क्या ही बिगाड़ लेगी, हम डीमन रिलम के बंदे बहुत ज़्यादा पावरफुल है, तुम बिल्कुल भी कैपेबल नहीं हो मुझसे फाइट करने के लिए, समझे ना, अपने आप को हमारे हवाले कर दो तुम सुख पाओगी। हम देखते हैं वो उसकी तीर वापस उसी की तरफ़ रिफ्लेक्ट कर देती है। हमारी लिन कहती है कि लगता है मैं आज मरने वाली हूँ। तभी हमारा मेगटर आता है और अपने उसके आगे शील्ड लगा देता है। वो कहता है यार तुम ये कर क्या रही हो, इस तरह मूर्ति की तरह बने मत रहो, कुछ करो, तुम पूरी तरीके से डिफेंसलेस हो रही हो। हम देखते हैं वो कहती है इसने मेरी जान बचाई, जबकि मैं कितनी देर से इससे कितनी देर से रूडली बात करी थी, मुझे अपने ऊपर अब गिल्टीनेस फील हो रहा है। हम देखते हैं वहाँ पे तभी शियो आती है कि यहाँ पे सब कुछ कैसा चल रहा है, मैंने सारी एल्स को हील कर दिया है, मैं यहाँ तुम्हारी मदद करने आई हूँ। हमारा कहता है कि हमें जल्द से जल्द इस बैरियर को तोड़ना है, उसके लिए हमें इस हाई लेवल की डीमन को हराना होगा यार, सबसे पहले हमें इसको हराना होगा। हम देखते हैं वहाँ पे शियो कहती है, टेंशन मत लो, मेरे पास एक हथियार है जिसका मैं इस्तेमाल करती हूँ, मैं इसको हरा सकती हूँ। और हम देखते हैं वो अपने पेट से कुछ निकाली तो अपना अपना मैजिकल वेपन पर, लेकिन नहीं निकलता। वो कहती है ओ माय गॉड लगता है मेरी सारी स्पिरिचुअल पावर खत्म हो चुकी है, क्योंकि मैंने सबको वहाँ हिल किया ना। अरे यार, अब मैं क्या करूँ? हम देखते हैं, वो कहती है डीमन कि अरे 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 तुम लगता है थक चुकी हो, तुम अपने मैजिक वेपन को भी समन नहीं कर पा रही। अरे वाह, क्या बात है, बस अपनी मौत के लिए तैयार हो जाओ। हम आमे कहता है, क्या मैजिकल वेपन मतलब कि ये लोग यहाँ वेपन को भी समन कर सकते हैं अपनी पावर की मदद से? मुझे वेपन से कुछ याद आ रहा है। हाँ जेनेटिक वेपन क्रिएशन स्किल हाँ मैं किसी भी मतलब कि किसी भी लड़की के साथ अगर मैं अपना जेनेटिक डीएनए मैच करा लूँ तो जिससे मैं उसको एक वेपन के रूप में कन्वर्ट कर सकता हूँ। ये मेरे लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। हम अमेरिका आता है, वो कहता है मिस जल्दी से अपना हाथ लाओ। हम देते हैं, वो तो अपना हाथ मिलाते हैं। वो कहते हैं, तुम करने की क्या कोशिश कर रहे हो? वो कहते हैं, मैं तुम्हें अब एक हथियार बना रहा हूँ। तभी हम देखते हैं जो इफ़ेक्ट जो होता है वो एक्चुअली उल्टा हो जाता है और लकी शियो की जगह हमारा मेन एक हथियार बन जाता है। वो भी एक क्या बोलते हैं, करेला करेला है या खीरा है? हाँ खीरा खीरा खीरा। एक जापानीज खीरे के रूप में प्रमोट हो जाता है। हमारा मेन कहता है, अरे बाप रे, ये कैसे हुआ? सिस्टम उसको बताता है। वो क्या है कि एक्चुअली आप दोनों की ब्लड लाइन अलग है। वो एक एल्फ है, आप एक ह्यूमन है तो जो जेनेटिक स्किल जो है वो उल्टा आपके ऊपर असर कर गई है, जिसके कारण क्या वो हथियार की जगह आप हथियार बन गए हैं। हम हमें कहता है, यार ये क्या है यार? हम देखते हैं शियो कहती है ओ माई गॉड सच में ये बहुत मोटा है और लंबा भी है। आह, तुम प्लीज़ एक बार जरा रात को भी मेरे कमरे में आना और अपने आप को इस रूम में ट्रांसफॉर्म करना। मैं सच में इंतज़ार करूँगी तुम्हारा मज़ा आएगा। वहाँ मैं कहता प्लीज़ बकवास करना बंद करो फाइट पे ध्यान दो। हम देखते हैं डीमन कहती है कि तुम चाहे कैसी भी ट्रिक का इस्तेमाल कर लो पर लेकिन तुम हमें नहीं हरा सकती तुम अब मरोगी। हम आशियो कहती है तुम मरोगी। और हम देखते हैं वो उसका एनर्जी बैरियर को तोड़ती है और उसके ऊपर हमारे मेन कैरेक्टर से यानी कि खीरे के रूप में ट्रांसफॉर्म हुआ हुआ है उसके ऊपर अटैक करती है जिससे उसे बहुत दर्द होता है। हमारे शियो कहती है कि बस तुम्हारा खेल यहीं खत्म तुमने अपनी ज़िंदगी बहुत जी ली। वो कहती है प्लीज़ प्लीज़ मुझे छोड़ दो। देखो तुमने मुझे मार दिया तो डीमन किंग तुम्हें नहीं छोड़ेगा। पर भी हम देखते हैं वो उसको मार देती है। हम देखते हैं वो लोग बैरियर को तोड़ने की कोशिश करते हैं कि चलो अब हम इस बैरियर को तोड़ के डीमन लीले में जाते हैं। अब हमें कहता है कि माँ माँ मेरी शक्तियों का गलत इस्तेमाल हो रहा है, माँ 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 मुझे घर आना है, माँ मेरी शक्तियों का गलत इस्तेमाल हो रहा है। तभी हम देखते हैं वहाँ पे वो पोर्टल खुलता है। वो लोग कहते हैं कि ये डीमन रीलम का रास्ता है। वहाँ दूसरी तरफ़ बहुत पावरफुल पावरफुल डीमंस है तो हमें उन, उनका सामना करना होगा, समझे? तो उनका सामना करने के लिए सभी लोग तैयार रहना। देते दोनों मैसेजेस कहती है कि टेंशन मत लो, हम अपने प्लान को और ज़्यादा डिले नहीं कर सकते, हमें जल्द से जल्द जाके अपने अपने साथियों की मदद करनी होगी, उनको हराना होगा। हम देते हैं मामा कहते हैं मुझे कुछ काम याद आ गया, मैं मैं, मैं चलता हूँ। हम तभी देखते हैं जनरल कहते हैं तुम कहीं नहीं जा रहे, तुम मेरे साथ आ रहे हो क्योंकि हम दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट है। हम मामा कहते हैं यार ये तो खुद मौत के मुँह में जा रही है, मुझे भी धकेल रही है, मुझे नहीं जाना। हम देखते हैं डीमन रिलम सीन जहाँ पे उनके आगे ही बहुत सारे हाई लेवल के डीमंस होते हैं। वो लोग कहते हैं इनके ऊपर अटैक करो और हम देखते हैं वो लोग सीधा धबा बोल देते हैं, उनके ऊपर अटैक कर देते हैं। हम देखते हैं जनरल कहती है कि हम अपनी प्राइड अपने अपने एल्फ लैंड के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं, हम एल्फ कभी हार नहीं मानेंगे, इसलिए हम इनसे अपनी लाइफ अपनी आखिरी सांस तक लड़ेंगे। हम देखते हैं हमारे भी कहता है साले मुझे भी ये करना होगा यार आखिरकार इनको साबित करने के लिए, कोई ना वैसे भी मेरी थंडर पावर है ना वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, मैं देख लूंगा। हम मेन भी वहाँ पे अटैक करता है पर लेकिन तभी और डीमन आ जाते हैं। हम देखते हैं जनरल जो होती है वो कहती है कि यार मैंने कभी नहीं सोचा था यहाँ पे इतने सारे डीमन आ जाएंगे, बाप रे मेरी स्पिरिचुअल पावर पूरी जा चुकी है, मैं खत्म हो चुकी हूँ।
हाँ मैं और ज़्यादा नहीं लड़ सकती, लगता है आज मैं यहीं पे मरने वाली हूँ। हम देखते हैं वो लोग कहते हैं कि अब हम क्या करें। तभी हम उन लोगों को मतलब कि ब्रासलेट देता है इनविजिबल होने वाले। वो कहता है ये लो, ये ब्रासलेट अपने हाथ में पहनो जिससे तुम लोग इनविजिबल हो सकते हैं और हम लोग यहाँ से भाग सकते हैं। वो लोग कहते हैं कि सच में काम करेगा, वैसे ये तुम्हारे पास आया कहाँ से? वो कहता है एक लंबी कहानी में बताऊँगा। तभी हम देखते हैं वो लोग गायब हो जाते हैं, पर लेकिन उनका सिर्फ़ बॉडी वॉडी गायब होता है, उनके कपड़े वहीं रह जाते हैं। हम कहता है वेट, आखिरकार इनके कपड़े गायब क्यों नहीं हुए यार, इनके सिर्फ़ बॉडी गायब हुए हैं। हम देखते हैं सिस्टम उनको बताता है वो क्या है कि एक्चुअली इनके कपड़े जो है ना वो पृथ्वी के कपड़े नहीं है, इनके कपड़े इनके खुद के मैजिकल वेपन्स है, मैजिकल पावर से बने हुए हैं। सो इनकी बॉडी गायब हो सकती है, इनके कपड़े नहीं। हम देखते हैं जो डॉग्स जो होते हैं उनके पीछे पड़ जाते हैं। हम देखते हैं शियो कहती है क्या आखिरकार ये कैसे इंसाफ का ब्रासलेट है, इसने सिर्फ मेरी बॉडी गायब किया है, मेरे कपड़े तो हैं ही यार, अब मैं क्या करूँ। हम आमे कहता है मेरी इसमें क्या गलती है यार, बॉडी तो गायब हो गई है ना, अगर तुम्हें गायब होना तो अपने कपड़े उतार दो। हम देखते हैं वो लोग कहते हैं अब और कोई चारा भी तो नहीं है, हमें बचने के लिए अपने कपड़े उतारने होंगे। हम देखते हैं वो अपने कपड़े उतार के वहां से भागने लगते हैं। डॉग्स कंफ्यूज होते हैं कि वो लोग कहाँ गए। हम आमे कहते हैं फाइनली ये काम कर गया, चलो अब मैं टेलीपोर्ट हो जाता हूँ। हम देखते हैं वो लोग उनको टेलीपोर्ट करके एक कासल के ऊपर ले आता है। वो लोग कहते हैं कि हम कहाँ पे आ गए अचानक से, ये डीमन रियल्म का एक कासल है, आखिरकार हम इनविजिबल होकर यहाँ कैसे आ गए। हम आमे कहते हैं बकवास करना बंद करो, सिर्फ दस मिनट है, हमें जल्द से जल्द रूफ टॉप के ऊपर पहुंचना होगा। हम तभी देखते हैं शियो उसका तीसरी टांग पकड़ लेती है। हम आमे कहता है प्लीज ये मेरा पैर नहीं है, मेरी तीसरी टांग है, छोड़ो छोड़ो। वो कहती है सॉरी। हम देखते हैं फिर वो उसको ऊपर ले आता है। हम आमे कहता है ऑलमोस्ट बस तुमने खींच के इसके ज्यादा लंबा कर ही दिया था, मैं बच गया। तभी हम देखते हैं वहां पे एक दूसरी एल्फ आती है हाई लेवल की, जो कि एक ड्रैगन पे बैठ के आती है। वो कहती है मुफाई मैं तुम लोगों को यहाँ रेस्क्यू करने आ चुकी हूँ। हम देखते हैं वो लोग उसको मतलब कि उठा के वहां पे वहां से लेके जाने लगती है। हम देखते हैं वो कहती है कि मोफाई हमारे जो साथी जो है जो हील हो गए थे वो सारे के सारे हील हो चुके हैं और जितनी भी और जो हमारा बैकअप है वो भी आ चुका है, हम लोग ऑलमोस्ट डीमंस को हरा चुके हैं। और वैसे मेरा एक सवाल है, आखिरकार तुम लोगों ने कपड़े क्यों नहीं पहने? हम आमे कहता है एक लंबी कहानी है, हम लोग इनविजिबल हो गए थे पर कपड़े इनविजिबल नहीं हुए थे तो इसलिए हमने उतार दिए। हम देखते हैं शी और कहते हैं इसमें तुम्हारी गलती है, तुमने हमारा पूरा शरीर देख लिया, निकलो यहाँ से। हम आमे कहता है इसमें मेरी क्या गलती यार। तभी हम देखते हैं फिर से मतलब कि एल्फ आइलैंड का सीन जहाँ पे हम देखते हैं एल्फ लैंड का सीन जहाँ पे हम देखते हैं वो लोग आ जाते हैं। हम देखते हैं जनरल जो होती है यानी कि मुफाई वो कहती है तुम दोनों मेरे लेवल की बराबर की हो तो मुझे ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं होली मैडम मैं दोनों होली मतलब की मैसेंजर्स खोज रहा हूँ, उनके रूम दिखा देती हूँ जहाँ पे वो आराम कर सके, तुम लोग भी मेरे स्लेव को लेके जाओ और वहां पे इसको आराम कराओ, समझे, इसको ज्यादा थकान मत पहुंचाना है। ये सुन के वो लोग कहते हैं क्यों नहीं। दोनों एक दूसरे से माइंड टू माइंड बात करती है कि देखो मुफाई का ये जो नया स्लेव है ये एक हाई लेवल का यार कसम से बहुत ज्यादा पावरफुल है। हम्म यार तुम्हें पता है मेरा जो लास्ट टाइम जो स्लेव था ना मैंने उसके साथ कुछ ज्यादा ही कर लिया, जिसके कारण क्या है कि उसने तो अपने प्राण ही त्याग दिए। आह, मुझे माफ करना है। ये सुन के वो कहते कोई ना मैंने भी ऐसा ही किया था, क्यों ना हम एक काम करते हैं मुफाई के स्लेव को कोपचे में लेके जाते हैं और थ्रीसम करते हैं यार, जिससे हम दोनों इसकी पावर चूज के अपना पावर बढ़ा सकें। ये सुन के वो कहते हैं हाँ क्यों नहीं यार चलो। हम आमे कहता है मुझे इतनी अजीब सी आवाजें क्यों आ रही है कि कोई लगता है मेरा गलत इस्तेमाल करने वाला है, माँ मेरी शक्तियों का फिर से गलत इस्तेमाल होने वाला है। तभी हम देखते हैं सिस्टम कहता है बॉस आपकी शक्तियों का सच में गलत इस्तेमाल होने वाला है, क्या है कि आपने फिर से माइंड अवेकनिंग पावर को एक बार फिर से अपने अंदर दिमाग में जागृत किया है, जिसके कारण क्या है कि आप हर किसी रेस की बंदे की मतलब कि पावर को आप मतलब कि वो क्या दिमाग में सोच रहा है उसका प्लान वगैरह एवरीथिंग आप सुन सकते हो, अपने दिमाग में जान सकते हो।
इसलिए और ये दोनों लड़कियाँ आपके बारे में उल्टा सोची थी। पर मैं बता दूँ, ये जो पावर जो है ना, ये पावर आपसे जो कम लेवल की, आपके बराबर लेवल के जो बंदे होते हैं ना, सिर्फ़ उनके ऊपर ही काम करेंगे। आपके हाई लेवल के बंदे पे काम नहीं करने वाली ये पावर। हम हमें कहता है, क्या इसका मतलब है कि ये दोनों जो सोच रहे थे, जो मैंने सुना, ये सच था? मतलब कि मेरी शक्तियों का फिर से गलत इस्तेमाल होने वाला है। बाप रे, मुझे अपनी इज़्ज़त बतानी होगी या बचानी होगी, मुझे किसी तरीके से इन दोनों से बचना होगा। मैंने तो सोचा था ये दोनों स्वीट और स्वामी टाइप की होगी, पर ये इतनी हरामी टाइप की होगी, मैंने कभी नहीं सोचा था। हम देते हैं, वो लोग उसके कमरे में आती है कि देखो, हम तुम्हारे लिए जूस लेके आए हैं अपना, ये देखो, हम तुम्हें पाने वाले हैं आज। हम देते हैं मामे के डर उस जूस को चेक करता है कि इसमें पॉइजन वॉइजन तो नहीं है ना। वो देखता है कि इसके अंदर क्या बोलते हैं सिक्सटी सेवन परसेंट आदमियों का खून होता है और थर्टी टू परसेंट औरतों का खून होता है। हम मामे के डर कहता है, कितनी जालिम औरतें हैं यार ये। तभी हम देखते हैं, वो लोग कहते हैं कि अब बस बहुत हुआ नाटक, अब देखो, हम देखते हैं पहले वाली कहती है कि मैं इसे अपनी रस्सियों से बाँध के इसे मतलब कि मीडियो मीडियो सिम की तरह करूँगी। दूसरी वाली कहती है कि बस थोड़ा मेरे लिए छोड़ देना, मैं इसके साथ सबसे ज़्यादा करूँगी। हम देखते हैं, पर मामे के वहाँ से जल्दी से गायब हो जाता है। ये देखिए वो लोग कहते हैं, ये कहाँ गया? आखिरकार ये इतनी जल्दबाजी में कहाँ गया? हमारे कहता है, तुम लोगों ने आखिरकार मुझे समझा क्या है? क्या मैं कोई प्रोन स्टार हूँ क्या जो कि हर वक्त करता रहेगा? बिल्कुल भी नहीं। अमामी वहाँ पे अपनी ठंड पावर से इस्तेमाल करता है उनके ऊपर। हम देखते हैं उन लोगों को मतलब कि अपने अंदर टॉक्सिकनेस फील होने लगता है कि ओ माय गॉड ये क्या है आखिरकार, ये किस प्रकार की पावर है? मुझे कभी नहीं लगा था ये इतना ज़्यादा पावरफुल है। वो दूसरी वाली कहती है, बाप रे, ये बहुत पावरफुल है, ये सच में कैपेबल है हमसे लड़ने के लिए। हमारे कहता है, अभी तो बिजली का इस्तेमाल किया था, अब जरा अपनी दो उंगलियों का इस्तेमाल करने दो मुझे। हम देखते हैं कुछ देर बाद सिस्टम कहता है, बहुत बढ़िया होस्ट, आप तो हरामियों की भी हरामी है, सच में आपने दो हाई लेवल की एल्व्स को मतलब कि उनकी विर्जिनिटी तोड़ दिया है, जिसके कारण क्या आपका जो प्रोग्रेस है वो सत्रह परसेंट बढ़ चुका है। हम हमें कहते क्या बात है, सत्रह परसेंट आया है, सच में आया है, मजा आ गया। अब यानी कि कल अगर मैं और ज़्यादा हाई लेवल की एल्फ के साथ करूँ ना तो मुझे मजा आ जाएगा। पर फिलहाल अभी जरा मुझे नींद आ रही है, मुझे सोना है यार। हम देखते हैं तभी वहाँ पे एक और एल्फ आती है, वो कहती है सर सर आपको मुफाई के पास जाना होगा, क्योंकि मुफाई वहाँ पे मतलब कि मतलब कि मिस मैसेंजर जो है उनको हील करिए, पर लेकिन कुछ तकलीफ आ चुकी है। अब हमें कहते हैं आखिरकार क्या हुआ है? वो कहती है पता नहीं क्या हुआ, पर लेकिन मिस मैसेंजर जो है उनकी जो इंजरी है वो बहुत हाई है और मतलब कि बहुत गंभीर है, मतलब कि बहुत सीरियस है, जिसके कारण क्या वो ट्रीट नहीं हो रही है, उनसे ही नहीं हो रही। हम देखते हैं मैसेंजर जो होती है मतलब कि लिन, वो कहती है मिस मुफाई मैंने आपको कहा ना ये जो इंजरी है ये बहुत ज़्यादा हाई लेवल की है, इसको ठीक करने के लिए बहुत सारे रिक्वायरमेंट्स है, प्लीज़ आप इसको रहने दीजिए। ये सुन के वो कहती है पर होली मैसेंजर ये ऐसा आपके बैक के ऊपर ये बहुत ज़्यादा डीप निशान है। हम देखते हैं लड़की जो होती है वो कहती है कि जो हमारी जो ये है मिस मैसेंजर जो ये एक सेंट है, एक आर्चर है, इनको एक लड़ाई में ये इंजरी आई थी, पर पता नहीं आखिरकार ये ये इतनी ज़्यादा पावरफुल इंजरी कि ये ठीक भी नहीं हो रही। हमारा मेघ कहता है जरा मुझे देखने दो। हमारा मेघ देखता है, वो कहता है कि ये जो निशान है देखने से ऐसा लगता है कि ये किसी, मैं ऐसा लगता है कि यहाँ पे कोई पंख थे जिनको काट दिया गया है, जो ऐसा लगता है यहाँ पे पंख होते हैं ना उसके निशान है। हम्म मैं देख सकता हूँ क्या क्या पहले कोई किसी एल्फ के पंख होता करते थे क्या। तभी हम देखते हैं लिन जो होती है वो कहती है ठीक है ठीक है, बहुत ज़्यादा रात हो चुकी है, तुम लोग जाओ, मुझे मैं जरा सोने के लिए। अमामे कहता है कुछ तो गड़बड़ है, ये कुछ तो छुपा रही है, इसकी बॉडी में कुछ ना कुछ तो है, कोई सीरियस है। हम्म हम देखते हैं तभी वो जो हमारी जनरल जो होती है मुफाई, वो हमारे मेगडी को बुलाती है कि आओ सर्वेंट चलो मैं आज तुम्हें एक सरप्राइज देना चाहती हूँ, तुमने बहुत अच्छा काम किया उसके लिए एक गिफ्ट देना चाहती हूँ। हमारे मेगडी कहता है हाँ हाँ मैडम आ रहा हूँ आ रहा हूँ आ रहा हूँ। हम देते हैं, वो कहते हैं तुम बहुत एक्साइटेड लग रहे हो, तुम्हें पता है तुम्हारे लिए एक मैंने ऑसम सा गिफ्ट निकाल के रखा है।
आज तक पूरी ज़िंदगी में मैंने किसी भी मर्द के साथ ये सब कुछ नहीं किया है तो क्या तुम तैयार हो? तुम्हें स्टेमिना की कमी तो नहीं है ना? हमारे मेन कहता है प्लीज़ ये सब बातें करना बंद करो, इस वक्त हम पब्लिक में हैं। हमारे मेन कहता है, बाप रे, कितनी छिनाल टाइप की औरत है यार, मैंने ऐसी ऐसी छिनाल टाइप की औरत ज़िंदगी में नहीं देखी। तभी हम देखते हैं वहाँ पे एक सोल्जर आती है, वो कहती है, मिस मुफाई, एक एक इमरजेंसी आ चुकी है, एक्चुअली क्या हमारे ऊपर मॉन्स्टर्स ने अटैक कर दिया है, हमारे डिफेंस बैरियर को भी वो तोड़ रहे हैं, प्लीज़ हमें हमारी मदद कीजिए। हम देखते हैं वो कहती है कम ऑन यार, अभी रात को मेरा यार एक प्लान था, एक मेरा मूड था, तुम लोग मेरा पूरा मूड खराब कर रहे हो। हम तभी देखते हैं वो वो जो ऑफिसर होती है वो हमारे मेन को उठा के लेके जाने की, सर आप हमारे साथ चलिए, आप बहुत ताकतवर हैं। हमारे मेन कहता है क्यों यार, प्लीज मेरा तुम लोग मूड खराब कर दोगे, प्लीज यार, ये औरतें आखिरकार चाहती क्या है मुझसे। हम देखते हैं शियो कहती है कि तुम लोग जरा यहीं रुको, मैं जरा मिस्टर शेन के साथ जाती हूँ उनकी मदद करने के लिए। तभी देखते हैं वहाँ हवा में जहाँ पे हम देखते हैं दो पावरफुल वेल्स होती है। हमारे मेन कहता है वेल, हम देखते हैं वो लोग कहते हैं हाँ ये डिमोनिक वेल्स है जो कि बहुत पावरफुल है, इनका खास अटैक है सोनिक अटैक, सबसे बहुत पावरफुल है। ये लोग हमारे यहाँ पे आके मतलब कि हमारे बैरियर को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, ये हर रात यहाँ आते हैं, प्लीज आपको हमारी मदद करनी होगी। हमारे मेन कहते हैं बाप रे ये बहुत ज्यादा पावरफुल है और मेरी पावर आधे से ज्यादा जा चुकी है। वो लोग कहते हैं टेंशन मत लीजिए, आप अपनी पावर को रिकवर कीजिए, तब तक हम लोग इन ब्लू वेल से निपटते हैं। हम देखते हैं वो लोग सारे उन ब्लू वेल से निपटने की कोशिश करते हैं, पर लेकिन ब्लू वेल जो होती है वो अपनी साउंड की पावर का, जैसे कि बोला था कि इनके पास सोनिक की पावर है तो वो साउंड की पावर का इस्तेमाल करके उनके ऊपर अटैक करते हैं। सीओ दूर आके गिरती है। हमारे मेन कहते हैं सीओ संभल के यार, अरे बाप रे तुम तो पहले से ज्यादा भारी हो यार, इनके पास तो सोनिक वेव अटैक है। हमारे मेन कहता है शील्ड लगाओ, तभी हम देखते हैं वो लोग शील्ड लगाते हैं और अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं। हम देखते हैं शियो कहते हैं इनकी जो सबसे पावरफुल अटैक जो है वो सोनिक का अटैक है, यानी कि आवाज का अटैक, और ये बहुत पावरफुल है यार। अब हम क्या करें आखिरकार, हम इनके सामने नहीं टिक सकते, ये हर बार आते हैं और हर बार हमारे हमारे पर अटैक करते हैं। हमारे मेन कहता है वेट सोनिक अटैक मुझे याद है, ए हाँ ली बाओ नामक, हाँ उस ली बाओ ने भी सोनिक का अटैक किया था और मुझे याद है मैंने उसे विंड से हराया था। हाँ मुझे पता चल गया कि मुझे किस हिसाब से क्या करना है। हमारा मेन कहता है कि सुनो मेरी ऑर्डर मानो, मेरा ऑर्डर मतलब कि मूफाई का ऑर्डर है, यानी कि जनरल का ऑर्डर है, समझे। जो विंड टाइप यूजर जो है, यानी कि जिनके पास हवा की ताकत है, वो लोग मेरी बात मानो। जैसे हवा का एक बहुत बड़ा फ्लो पैदा करो इन ब्लू वेल के मुंह के ऊपर, जिसके कारण ये आवाज भी ना दे पाए। हमारा मेन कहता है ये सही देगा, क्योंकि आवाज जो है वो हवा के मतलब कि दायरे में चलती है, जिस जिस दिशा में हवा चलती है उस दिशा में हमारी आवाज सबसे ज्यादा जाती है। अगर मैं हवा का रुख इनकी तरफ ही मोड़ दूं तो आवाज इनकी तरफ ही सबसे ज्यादा जाएगी। ये सुन के वो लोग कहते हैं क्यों नहीं। तभी हम देखते हैं मामे जो हवा के टोर्नेडो जो होते हैं उनके ऊपर अपनी ठंड इलेक्ट्रिक फॉर्मेशन बनाता है, वो कहता है हाँ, और जो बिजली जो है वो आवाज को और ज्यादा मतलब कि बढ़ने से रोकती है। मुझे समझ आया कि मुझे क्या करना है। देखते हैं साउंड जो है वो वहीं पे कंप्रेस होना शुरू हो जाती है। हम देखते हैं मामे कहता है बहुत बढ़िया काम करी है सच में, मेरी लाइटनिंग और जो हवा की जो पावर है दोनों साथ मिलकर काम करी तो आवाज को रोक रही है, सच में बहुत बढ़िया। हम देखते हैं शियो कहती है वाह सच में आपने किस किस हिसाब का मैजिक स्पेल इस्तेमाल किया मुझे नहीं पता, पर लेकिन ये ऑसम है। मामे कहता है एवरीवन ठीक है, तो अब ब्लू वेल्स को मतलब कि अवॉइड करो, इनके अटैक को तो अवॉइड करो, अब सीधा तुम लोग इनके मुंह के ऊपर एक साथ मिलकर अटैक करो तब हम इन लोगों को हरा देंगे। हम देते हैं वो लोग कहते हैं और हवा का अटैक जारी रखना जिससे ये आवाज ना कर पाए। हम मामे कहता है बहुत बढ़िया, मुझे इस हिसाब से करना होगा। हम देखते हैं मामे वहां पे एक गाना गाने लगता है। ये सुन के वो लोग कहते हैं वाह क्या गाना है, लगता है हम लोगों को भी ये गाना गाना चाहिए। हम देखते हैं वो लोग साथ में उस गाने को गाने गाना गाने लगते हैं। देखते हैं ये सब चीज़ें उन ब्लू वेल्स के ऊपर काम करती है, जिससे हम देखते हैं कुछ देर बाद वो लोग हार के नीचे आ जाते हैं। अमामी कहता है, मैंने कहा था ना, ये काम करेगा। दो एलिमेंट्स को जब साथ में मिलाते हैं तो जो तीसरा साउंड एलिमेंट जो है, वो भी पक्का गिर ही जाएगा। मैंने कहा था ना, ठीक है, आज रात तुम लोगों को तो खाना हो गया। तो कहते हैं, वाह, सच में हमें हमें यकीन नहीं होता, हम पहली बार इन ब्लू वेल से जीत चुके हैं। वाह, यकीन नहीं होता। कहती हैं सीईओ को तो एक अलग ही टॉक्सिक चढ़ जाता है। वो कहता है, बाप रे, सच में ये पहली बात तो बहुत हैंडसम है, तीसरी बात ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है, और तीसरी बात ये गाना भी बहुत अच्छा गाते हैं यार। इनकी ये तीनों खूबियाँ देखिए मुझे तो इनसे प्यार होने लगा, मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा है यार। अगर ये मिस मूव आई कि अगर ये मतलब कि स्लेव नहीं होती तो मैं तो इनको बना लेती अपना यार, कसम से। और हम देखते हैं उससे भी हमारे मेन कैरेक्टर को हंड्रेड पॉइंट मिल जाते हैं, जिससे हम देखते हैं सिस्टम कहती है अब आपकी प्रोग्रेस जो है वो बाईस परसेंट बढ़ चुकी है, बाईस परसेंट प्रोग्रेस कंप्लीट हो चुकी है। कहता है तुम लोग सेलिब्रेट करो, मैं चला चल, मैं चला जल्दी से भी आए काम आया। हमारे कहता है कि मुझे पता चल गया ये सब कुछ किसने किया है, आज रात लगता है कोई है जो कि आर्चर को टारगेट बनाने वाला है, चलो मैं चला। मैं कहता है मुझे एक बात पता चली, जब ये जा रही थी तब ये बहुत अजीब बिहेव कर रही थी, मुझे लगता है कि इसके शरीर के अंदर कुछ ना कुछ तो हिडन है जो कि मुझे छुपा जो कि मुझे छुपा रही है। प्लस साथ साथ ये जो मुझे पॉइंट देती है ये हमेशा माइनस में जाता है यार, ये जबकि एक एल्फ है। हम देते हैं वो कहती है ये आखिरकार हो क्या है स्लेव, तुम यहाँ कैसे? तभी हमारे आता है उसकी मुँह की एक जोरदार झपट मारता है, वो कहता है साले स्लेव किसको बोल रही है आखिरकार, हम मैं तेरा बाप का गुलाम नहीं हूँ। तभी हम देखते हैं पॉइंट जो होता है वो बीस में मिलता है। हमारे देखता है वेट पॉइंट बीस में मिल रहा है, इंक्रीज हो रहा है, वाह क्या बात है, इसको मारने से मुझे पॉइंट मिल रहा है। हम देखते हैं वो कहती है कि प्लीज रुको मत मारो मुझे, टॉर्चर करो मेरे साथ बहुत बुरी तरीके से करो। हम हमें कहता है ओ अच्छा पर मेरा मेरा हाथ लाल हो चुका है यार मार मार के। वो कहती है कि कोई बात नहीं, यहाँ पे बहुत सारे मतलब कि मतलब कि डिल्टो टॉयज भी है, तुम उनका इस्तेमाल करो। हम हमें कहता है ओ अच्छा पर उसकी तो जरूरत ही नहीं है, मेरे हाथ ही काफी है, आखिरकार फ्रेगमेंट पाने के लिए ये एक अच्छा तरीका है, तैयार हो जाओ। और हम देखते हैं आ, हम देखते हैं कमरे के अंदर से चीखने चिल्लाने की आवाज आती है और आधे घंटे बाद उसका क्या हाल होता है। वो कहती कि रुके क्यों हो प्लीज, मुझे बहुत मजा आ रहा है, करो मेरे साथ बहुत बुरी तरीके से। हम देखते हैं पॉइंट हंड्रेड तक पहुँच जाता है। हम हमें देखते हैं कमोन कमोन कमोन, इस बार तो पक्का बहुत ज्यादा बढ़ेगा, तीस तक तो प्रोग्रेस हो ही जाएगा। तभी हम देखते हैं सिस्टम कहता है कॉन्ग्रेचुलेशन होस्ट, आपने एक नए प्रैक्टिसर को ढूंढा है और प्रोग्रेस जो है वो बाईस परसेंट ही है। हम हमें कहते हैं क्या बाईस परसेंट, हमें वैल्यू पॉइंट सौ तक पहुँच चुका है तो भी बाईस परसेंट, और यार एक न्यू मतलब कि कोई फ्रेगमेंट नहीं मिला, ये हो क्या रहा है, चल क्या रहा है यार सिस्टम। हम देखते हैं उसके शरीर के अंदर से क्या बोलते हैं एक अलग ही डिमोनिक ओरा निकलने लगता है। हम हमें देखते हैं सिस्टम ने यार हंड्रेड पॉइंट तो हो गए तो भी इस साले ने मुझे पॉइंट ये नहीं दिया, आखिरकार ये हो क्या सकता है। एक मिनट, कहीं एक्चुअली ये कोई डीमन तो नहीं है ना, इसके अंदर से मुझे डिमोनिक ओरा फील हो रहा है। सिस्टम कहता है सेकंड स्टेज एवोल्यूशनरी स्किल जो है वो केवल और केवल एल्फ की जो मिडिल एल्फ की मिडिल स्टेज की एल्फ या हाई लेवल की जो एल्फ है उनके शरीर के अंदर ही पाया जाता है, पर लेकिन कोई दूसरे कोई दूसरे रेस की अगर क्रीचर आ जाती है तो उसके अंदर नहीं पाया जाएगा, क्योंकि उनके रेस में अब तक कोई पहुँचा ही नहीं है, समझे।
और एक डीमन की बॉडी के अंदर तो बिल्कुल भी नहीं, चाहे पॉइंट हंड्रेड तक भी क्यों ना पहुँच जाए। ये हम देखते हैं जो जो लिन की पीठ की पीठ के पीछे जो पंख के जो निशान थे ना, वहाँ से दो पंख निकलते हैं। और वो कहते हैं फाइनली सील टूट चुकी है। और हम देखते हैं वो उसकी डिमोनिक फॉर्म होती है, उसकी डिमोनिक फॉर्म में आ जाती है, उसका एक पंख व्हाइट और एक पंख ब्लैक होता है। कहती है फाइनली आखिरकार मुझे मेरी कॉन्शियसनेस वापस मिल ही गई है। हाँ इस आचार्य को क्या लगा था कि ये कब तक मेरे को अपने शरीर के अंदर होल्ड बैक करके रखेगी। फाइनली मैंने अपनी डिमोनिक एनर्जी को बाहर निकाल लिया। अब मैं एक पूरी तरीके से डीमन बन चुकी हूँ। और तुम एक लो लेवल के सर्वेंट आह, सच में तुम बड़े कमाल के हो यार। आह, सच में यकीन नहीं होता। फाइनली मुझे आज़ाद होकर बहुत अच्छा लग रहा है। एक डीमन और एक एल्फ का, दोनों के ब्लड का मिक्सचर देखो। मैं एक हाफ़ एल्फ और एक हाफ़ डीमन बन चुकी हूँ। मेरा पोटेंशियल पॉइंट बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। आह, मज़ा आ गया। और फाइनली तुमने, तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने सील तोड़ने में मेरी मदद की। मैं कहता है, जो होली होली मेडल की जो प्योर बॉडी जो है, वो सच में कमाल की बॉडी है, उनकी प्योर बॉडी है। पर लेकिन ये जो है, वो ये विल पावर के मामले में भी बहुत पावरफुल है। वो कहती है कि हाँ ये दिन रात मेरे को मतलब कि इसके शरीर के ऊपर कंट्रोल करने से रोकती थी एवरी टाइम एवरी सेकंड पर। लेकिन इस बार ये ज़्यादा देर तक कंट्रोल नहीं रख पाई और तुमने इसको इतना मारा है कि जिसके कारण इसने अपना कॉन्फिडेंस खो दिया। और देखो मैं आज़ाद हो गई। मामी कहता है कि एक मिनट, इसका मतलब है कि उस ट्री के अंदर वो एग वो सब कुछ तुमने लगाया था। यानी कि होली मैसेंजर के शरीर के ऊपर तुम काबू कर चुकी हो, जिससे तुम इस पूरे होली किंगडम को अपना बना सको। यानी इसका मतलब है ये सब कुछ तुमने किया था है। हम देखते हैं पीछे से मुँह पाई और शियो भी आ जाती है। वो कहती है हाँ क्योंकि डीमंस ही आखिरकार इस दुनिया में रह सकते हैं। मैं नहीं हूँ जिसने इस ट्री के अंदर उन डीमंस के एग्स को लगाया था, जिससे हमारे डीमन किंगडम को बहुत ज़्यादा मदद मदद मिल सके और डीमन किंग की भी सील टूट सके। और फिर वो हमारे मेकड़ी के पास आती है। वो कहती है, वाह, सच में तुम बहुत इंटेलिजेंट बहुत पावरफुल हो। कैसा रहेगा तुम मेरे साथ क्यों नहीं आ जाते? तुम मेरे स्लेव क्यों नहीं बन जाते? मैं तुम्हें एक जन्नत दिखा दूँगी हर रात, जिससे मैं अपनी रेस को भी बढ़ा सकूँ। तुम बहुत पावरफुल हो। एक एल्फ और एक डीमन का जो बच्चा होगा वो बहुत पावरफुल होगा। चलो ना मेरे साथ, मेरे डीमन किंगडम में। तुम मेरे बस प्रति बहुत लॉयल रहना। तभी हम देखते हैं शियो कहती है कि उससे अपने हाथ दूर रखो और हमारी होली मैसेंजर की जो बॉडी है उसको अभी कभी वापस करो। आखिरकार तुम कब तक हमारी प्योर लाइटनिंग के आगे टिक पाओगी? तभी हम देखते हैं वो अपनी पंख की मदद से उनके ऊपर अटैक करती है कि क्या ऑन अभी तो फ़िलहाल मैंने हाफ़ अवेकनिंग हुई हूँ, जिसके कारण क्या अभी मैं तुमसे लड़ने की काबिल नहीं हूँ। पर टेंशन मत लो बाबू, मैं एक दिन ज़रूर आऊँगी जब मैं तुम्हें अपने साथ लेके जाऊँगी। और फ़िलहाल तुम्हारा मैजिक मुझ पर काम नहीं करने वाला। तुम्हारे होली ट्री की पावर जो है वो ऑलरेडी हम लोगों ने एब्जॉर्ब कर लिया है। डीमन किंग जल्द ही जागने वाले हैं और हर तरफ़ फिर डीमन ही डीमन छाएँगे। देते हैं जो मोफाई जो होती है वो अपने पावर का इस्तेमाल करती है। वो कहती है, तुम कितना अपने ऊपर प्राउड करोगे? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? आखिरकार मेरी एक दोस्त की प्रॉपर्टी को मतलब कि उसकी बॉडी पे कब्जा करने की और हम देखते हैं उसके ऊपर अटैक करती है जिसको उसको दर्द होता है। वो कहता है, ये कैसे? मेरे को दर्द कैसे हुआ? फिर वो कहती है कि मैं भाग रही हूँ अभी तो यहाँ से। वो दीवार तोड़ती है। वो कहती है, अभी तो मैं यहाँ से जा रही हूँ। तुम लोग भले ही ग्रेट एल्फ हो, पर लेकिन याद रखना डीमन किंग जल्द ही जागने वाले हैं और उसके बाद तुम लोगों को कोई नहीं बचा सकता। हम देखते हैं वो वहाँ से भाग जाती है। वो लोग कहते हैं कि ये कोई लो लेवल की एल्फ नहीं है, ये कोई लो लेवल की डीमन और एल्फ नहीं है, ये बहुत पावरफुल है। हम हमें उसके फैदर को उठाता है मतलब कि पंख को उठा के कहता है इस पंख के द्वारा मुझे कुछ ना कुछ तो पता चलेगा डीमंस के बारे में। ये सच में मेरे लिए बहुत यूजफुल है। एक डीमन और एक एल्फ के कॉम्बिनेशन से ये सब कुछ हुआ है। मुझे जानना होगा कि आखिरकार ये सब कुछ कैसे हुआ है। लगता है कोई और भी है जो कि इस सब इस सब मामले में घुसा हुआ है। तभी हम देखते हैं शियो और जनरल जो होती है मोफाई, वो कहती है कि मेरे स्लेव, तुम आखिरकार इतनी बड़ी सीक्रेटली यहाँ पे इस डेविल से मिलने आए विदाउट मेरी परमिशन से। मैंने आज रात को तुम्हारे लिए गिफ्ट तैयार रखा था, पर लगता है गिफ्ट को अब थोड़ा सजा में बदलना पड़ेगा। हम देखते हैं सीओ कहती है, आखिरकार उनकी बॉडी डेविल में कन्वर्ट हुई थी, तुम उनको हील करे थे, आखिरकार ये सब कुछ कैसे, और तुमने ये सब कुछ बारे में पता था, तुमने हमें बताया क्यों नहीं, और तुमने उनको इतनी आसानी से जाने कैसे दिया। हम हमें कहते हैं वो मैं, तभी हम देखते हैं शियो और वो दोनों उसके कपड़े उतार देते हैं कि अब तुम नहीं बचोगे, तुम्हें सजा मिलेगी। हम हमें कहते हैं प्लीज रुक जाओ, प्लीज रुक जाओ। तभी हम देखते हैं वो लोग कहते हैं रुके क्यों, हाँ आज तुम्हें सजा मिलेगी, वो है तुम्हारी पावर को बढ़ाना और हमारी पावर को भी बढ़ाना। हम तभी देखते हैं छह घंटे बाद का सीन जहाँ पे हम देखते हैं अमामे ने थ्री सम कर लिया होता है। अमामे कहता है यार पहले से बहुत ज्यादा दुख रहा था और ज्यादा दुखा दिया इन्होंने। सिस्टम कहता है क्या बात है, आपने दो अलग रेस की बंदियों के साथ प्रैक्टिस की है जिसके कारण आपको एक मतलब कि अलग ही स्किल मिलती है, आपकी ब्लड लाइन ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो अनलॉक हो चुकी है। अमामे कहता है चा माइला यार साले मेरा दुख रहा है, इतनी यंग एज में साले कोई इतना बड़ा प्रोन स्टार बन सकता है क्या, साले इन लोगों ने तो मुझे प्रोन स्टार बना के रख दिया। राइटर तेरी माँ का यार, और ये क्या नई स्किल मिली है ब्लड लाइन ट्रांसफॉर्मेशन, अरे यार ये स्किल अब क्या करती है। देखते हैं सुबह का सीन जहाँ पे अमामे कोने में खड़ा होता है। हम देखते हैं जो जनरल जो होती है उसके साइड में जो ऑफिसर होती है वो कहती है थैंक यू मिस्टर मिस मोफाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मैंने पूरी रात स्टडी की तब मुझे जाके पता चला कि आखिरकार किस हिसाब से हम अपने होली वाटर को उसकी क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। सच में आपने तो कमाल ही कर दिया, सच में अब हम डीमन किंग के पैलेस पे जाके अटैक कर सकते हैं। हम देखते हैं मामे कहते हैं क्या घंटा इसने स्टडी की, सब कुछ तो मैंने किया, साली पूरी रात भर इसने मेरा पावर चूसा और इसने मेरी पावर से मतलब कि जो पानी बना था मेरा पानी से इसने इतना सारा होली वाटर बनाया है। साले यार मुझे पता है मेरे वो उन सब बोतलों में एक्चुअली मेरे बच्चे हैं। ये हम देखते हैं वो लोग वहां पे अटैक करने बढ़ जाते हैं कि चलो आज हम पूरे डीमन रिलम को ही तबाह कर देंगे। हम देखते हैं मामे के नीचे कूद जाता है अपना बाजूका लेके, वो कहता है सच में आह, मेरा जो इंटेलिजेंस है यहाँ पे वो बहुत काम आई है, सच में इनके पास कमाल की टेक्नोलॉजी थी जिसके कारण मैंने यहाँ बाजूका बना ली। हाय हाय। हम देखते हैं वो लोग उनके ऊपर अटैक करने बढ़ जाते हैं। तभी हम देखते हैं एक एल्फ कहती है जरा ध्यान से, इनके यहाँ पे मिडिल स्टेज के और हाई स्टेज के भी मुल्क की डीमंस है, थोड़ा इसलिए थोड़ा संभल के हमें डिफिकल्टी हो सकती है। मैं कहता है ये तो बस छोटे मोटे मिडिल स्टेज की तो है, आखिरकार ये क्या ही बिगाड़ लेंगे, चलो मेरी बाजूका का कमाल देखो। और अमामे के वहां पे एक जोरदार ब्लास्ट करता है। तभी हम देखते हैं वो लोग बहुत सारे टुकड़ों में बिखर जाते हैं। अमामे कहता है व्हाट, एक मिनट, ये क्या, ये ज्यादा पावरफुल नहीं है पर फिर भी इनकी जो मतलब कि ये बहुत पावरफुल वैसे तो नहीं है पर लेकिन वैसे बहुत पावरफुल है जब ये एक हो जाते हैं। देखते हैं वो लोग एक होकर एक बहुत बड़े बीस्ट में बदल जाते हैं, तीन चार में जिनकी पावर बहुत ज्यादा होते हैं। हमारा वो लोग कहते हैं कि इनकी पावर बहुत ज्यादा है, अब हमारा होली वाटर बहुत कम है, इनको हम इनके ऊपर कब तक इस्तेमाल करेंगे, नहीं हम इनको किसी तरीके से रोकना होगा। हमारे कहता है दूर हो दूर हो हटो हटो।
दूर हो यार, क्या मैं अपनी ब्लड लाइन ट्रांसफॉर्मेशन का इस्तेमाल कर सकता हूँ जो कि कल रात मेरे को मिली थी यार? सिस्टम को जवाब दे। ये सुन के वो होता है ब्लड लाइन ट्रांसफॉर्मेशन मास्टर, चलो अब हम आपको बताते हैं कि इससे आप क्या कर सकते हैं। इससे आप अपनी खून से मतलब कि क्या बोलते हैं, अपने पपेट तैयार कर सकते हैं, अपने डीमन पपेट्स को तैयार कर सकते हैं। हम हमें कहता है, ठीक है, मैं समझ गया। वो कहता है, हे हे हीलर मैसेंजर, मेरी बात सुनो, क्या तुम यहाँ पे एक ड्राफ्ट मतलब कि क्या बोलते हैं फॉर्मेशन बना सकते हो जिससे मैं क्या बोलते हैं अर्थ के छोटे मोटे क्या बोलते हैं क्रीचर्स को यहाँ पे समन करना चाहता हूँ। ये सुन के वो कहती है हाँ क्यों नहीं, मैं कर सकती हूँ, वैसे तुम चाहते क्या हो करना? वो कहती है बस तुम करो। और मामी एक बैरियर लगाता है, वो कहता है तुम बस करती रहो फॉर्मेशन तैयार, मैं जरा अपनी बैरियर से इनको रोकने की कोशिश करता हूँ। वो कहती है फॉर्मेशन बन गई। हम मामी कहते तो ठीक है, अब बारी है स्मेल ऑफ ब्लड की, मुझे अपना ब्लड देना होगा। और फिर देखो अनडेथ डीमंस को मैं किस हिसाब से तैयार करता हूँ, मेरी न्यू स्किल का कमाल देखना। हमारे गिटर वहाँ पे अपनी न्यू स्किल को एक्टिवेट करता है, जिससे हम देखते हैं एक जोरदार रिएक्शन होता है, जिससे हम देखते हैं जितने भी मरे हुए डीमंस जो है उनकी बॉडीज उठ के आने लगती है। ये देखिए वो लोग कहते हैं कि ये करना क्या चाहता है कि इतने सारे डीमंस से। तभी हम देखते हैं एक जोरदार ठंडा रिएक्शन होता है और हम देखते हैं वहाँ पे एक अलग ही प्रकार की डीमन रेस बन जाती है, एक अलग प्रकार की डीमन क्लाइन बन जाती है, जिसमें हम देखते हैं सारी डोल्स होती है। वो कहता है फाइनली आखिर मेरा ये काम कर गया, पर लेकिन एक मिनट, ये तो ज़ोंबी है, अरे मैं भूल गया, मेरे अंदर हाफ थोड़ा ज़ोंबी ब्लड भी तो है जिससे मैंने दिया था, यानी कि ये जो ब्लड ट्रांसफॉर्मेशन जो है, जो कि खून मेरे अंदर होगा, मैं उसको उस रूप में ट्रांसफॉर्म कर सकता हूँ। वाह क्या बात है। देखते हैं वो जो क्लोन्स जो होते हैं पपेटियन ज़ोंबीज, वो सारी उन सब के ऊपर अटैक करना शुरू कर देती है। मामे अपनी ज़ोंबी लैंग्वेज में कहता है कि जाओ जाके इन सभी को मारो, इनका खून चूस लो, इनको मारो। और हम देखते हैं ये देखिए जनरल मुफाई कहती है कि ओ माय गॉड, मैंने कभी नहीं सोचा था कि इंसान, मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एल्फ इतना पावरफुल होगा, ये एक हाई लेवल का समनिंग मैजिक भी कर सकता है। वाह मैं जानना चाहती हूँ और ज्यादा, मुझे इसके बारे में जानने का मन कर रहा है यार। हम देखते हैं शियो कहती कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि इतने ज्यादा ये स्ट्रांग होगी, अब तो मेरा दिल और ज्यादा जोर से धड़कना है, अब मैं रुक नहीं सकती, कसम से इनको जी करता चूम लूं यहीं पे यार, आह, काश मैं इनको सर्व कर पाती। अमामे कहता है कि क्या बात है, सच में ज़ोंबी पावर जैसे ही सच में डीमंस के ऊपर बहुत बुरी तरीके से असर करती है, अब डीमन किंग तो नहीं बचने वाला। <laughs> यार डीमन कैसल का सीन जहाँ पे हम देखते हैं अमामी कटर और जनरल वहाँ पहुंच जाते हैं। जनरल कहती है कि देखो ये डीमन कैसल है, समझे ना, और हमें यहाँ पे अंदर जाने से पहले थोड़ी सी थोड़ी सी तैयारी कर लेनी चाहिए। अमामी कहता है वाह बहुत बढ़िया, क्या बात है, इसका दिमाग तो बहुत ज़्यादा तेज चलने लगता है, लगता है ये मेरे साथ रात को कुछ ज़्यादा ही करती है, जिसके कारण क्या है इसका दिमाग कुछ ज़्यादा ही तेज चल रहा है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। हम देखते हैं शी और वो दोनों ही कहती है हाँ तुमने सही कहा, हमें थोड़ी तैयारी कर लेनी चाहिए, है ना शेन, देखो आज थोड़ा प्रोटेक्शन लाना भूल गई। अमामी कहता है नहीं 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 नहीं, शक्तियों का फिर से दुरुपयोग बिल्कुल भी नहीं यार, नहीं भाई यार मेरे दुख रहे हैं, ये इसका ये क्या प्रिपरेशन का मतलब है यार, मुझे लगा हथियार हथियार तैयार करेंगे, ये साले कमीनी औरतें। तभी हम देखते हैं वहाँ पे दो मतलब कि एम्परर लेवल की बंदी आती है, मतलब कि दो मतलब कि डीमंस आती है। वो लोग कहती है कि आह तो तुम लोग यहाँ पे हमारे डीमन किंग के टेरिटरी में ट्रबल मचाने आए हो, तुम एल्व्स लगता है अपने आप को कुछ ज़्यादा ही समझ रही हो, आज तुम लोग बचने वाली नहीं है। और हमें इन दोनों का इंट्रोडक्शन दिया जाता है, एक का नाम है व्हाइट बीच, एक का नाम है ब्लैक बीच। कहता है इन दोनों का लेवल तो हाई लेवल से भी डिफरेंट लेवल पे है, बाप रे इनकी एबिलिटी बहुत ज़्यादा है, ये दोनों लगता है कोई हाई लेवल की विचेस है। हम देखते हैं सीओ उसे बताती है कि हाँ पर लेकिन एक्चुअली क्या है कि इन डीमन लोगों के मतलब कि अंदर एक अलग ही प्रकार का लेवल होता है। अगर इनके हाई लेवल होता है ना, इनका हाई लेवल का मतलब है एम्परर लेवल इनका हाई लेवल से ऊपर आता है एम्परर लेवल जिसपे ये है। और इनके पास सेवन एम्परर्स है मतलब कि सात एम्परर लेवल के बंदे हैं जो कि डीमन किंग के कैपेबल मैन माने जाते हैं, जो कि बहुत पावरफुल है। और वो हमारे को बाँध के साइड में पटक देते कि तुम लोग जरा, तू जरा वहाँ बैठे रहे, हमें तेरी ज़रूरत बाद में पड़ेगी, समझो ना, हमें अपनी एनर्जी चार्ज करने के लिए। हमारे मेन कहता है, क्या मैं कोई कोई चार्जर थोड़ना हूँ यार, ये गलत इस्तेमाल है, ये गलत बात है, इस दुनिया में मेरी शक्तियों का गलत इस्तेमाल हो रहा है, माँ मुझे वापस घर आना है, मुझे मेरी बाबू की याद आ रही है, लिन कहाँ हो यार। हम देखते हैं तभी वो फाइट का सीन जहाँ पे हम देखते हैं जो विच जो होती है ब्लैक विच, वो अपनी चेन से अटैक करती है, पर हम देखते हैं जनरल जो होती है वो अपने आगे सीट बना लेती है। हम देखते हैं विच कहती है कि तुम कब तक मेरी इस ब्लैक चेन से बचती रहोगी, आज नहीं तो कल तुम इससे हाथों मारी जाओगी। वो कहती है कि मेरे पास होली गॉड की पावर है, हे होली गॉड मुझे अपनी शक्ति दे कि मैं इसे हरा सकूँ। हम देखते हैं व्हाइट वाली जो होती है वो शियो पे अटैक करी होती है, वो कहती है मैंने सुना है तुम्हारे बारे में, तुम एक हीलर हो, हम्म देखते हैं कि तुम कब तक मेरे अटैक को झेल पाओगी और कब तक हील कर पाओगी। वो कहती है कि अच्छा चलो देखती हूँ। हमारे कहता है इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग, दुनिया की सबसे बेहतरीन फाइट होती है लड़कियों की फाइट, जिसको देखने में मजा आता है। वो फाइट जो है वो कमाल की एक मतलब कि जनरल है, और जो शियो जो है वो एक कमाल की होली होली क्या बोलते हैं हीलर है, जिसकी पावर बहुत ज्यादा है, और इसने इन दोनों ने मेरे साथ कर करके अपनी पावर बहुत बढ़ा ली है, जिसके कारण ये सेवन एम्परर्स के आगे भी टिक सकती है। हम्म सच में इसका मतलब देखा जाए तो सारा क्रेडिट तो मुझे जाता है। हम देखते हैं वो लोग अपने आगे एक बहुत बड़ा बैरियर बनाते हैं और हमारे मेकर के पास आ जाते हैं। हम मेकर कहते हैं तुम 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 लोग यहाँ क्या कर रहे हो, तुम लोगों को तो फाइट में होना चाहिए था। वो कहते हैं हमारी बैटरी थोड़ी डाउन हो चुकी है तो हमें अपनी बैटरी चार्ज करनी है। हम मेकर कहते हैं नहीं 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 नहीं। वो लोग कहते हैं कि नहीं नहीं करने से कुछ नहीं होगा, चलो इसमें तुम्हें भी थोड़ा मजा आ रहा है ना, तुम भी कब तक रेजिस्ट कर पाओगे। और फिर हम देखते हैं तीस मिनट बाद का सीन जहाँ पे हम देखते हैं वो लोग फिर से फाइट में उतर जाते हैं। हमारा मेकर साइड में पड़ा होता है, जिसके शरीर पर हर तरफ किसेस के निशान होते हैं। हमारा मेकर कहता है क्या जिंदगी है मेरी, झंड है इस जिंदगी पे। देखते हैं जो ब्लैक विच जो होती है वो कहती है ये अचानक से क्या हुआ, इनकी पावर अचानक से इतनी ज्यादा बढ़ कैसे गई यार। व्हाइट वाली कहती है कि हम इनसे ज़्यादा फाइट नहीं कर सकते, हमें किसी तरीके से मौका देख के यहाँ से भागना होगा। ब्लैक वाली कहती है कि ठीक है मैं मान गई तुम लोग बहुत पावरफुल हो, तुम लोग पहले से भी कई ज़्यादा पावरफुल हो और बाकी हाई लेवल की एल्फ से भी कई ज़्यादा पावरफुल हो, पर लेकिन ये डीमन टेरिटरी है और ये डीमन कैसल है, तुम यहाँ पे कब तक टिक पाओगी देखते हैं। और हम देखते हैं जैसे वो लोग आगे जाते हैं, हम देखते हैं वो लोग किसी एक ट्रैप में फंस जाते हैं। वो लोग कहते हैं कि ये था, ये तो एक फॉर्मेशन है, और हम देखते हैं उनके अंदर से जो उनकी पावर जो है वो चूसी जा रही होती है। हम हमें कहते हैं कि अरे यार मैंने सोचा भी नहीं था कि यार मैं भूल गया था, डीमन कैसल जो इतना पावरफुल कैसल है ये इतनी आसानी से तो खुले में तो नहीं होगा, यहाँ पे आजू बाजू बहुत सारे फॉर्मेशन है जिनमें अंदर ये ये फंस चुकी है और इनकी पावर इनसे चूसी जा रही है। हम देखते हैं जनरल कहती है कि मेरे शरीर की पूरी स्पिरिचुअल पावर मुझसे खींची जा चुकी है, मैं बहुत थका थका महसूस कर रही हूँ। तभी हम देखते हैं ब्लैक वाली आती है और उसको पकड़ लेती है कि हाँ मैंने कहा था ना तुम मेरी चेन से कब तक बचोगी, अब देखो मैं तुम्हें क्या सजा देती हूँ। हम देखती हैं शियो कहती है कि नहीं उससे अपने हाथ दूर रखो। तभी हम देखते हैं व्हाइट वाली आती है, वो कहती है तुम कब तक हेजिटेट कर पाओगी, हैं चलो देखते हैं कि तुम मेरे इन मतलब की चेन से बच पाती हो क्या। और हम देखते हैं वो अपने बहुत सारे कंगन जो होते हैं मतलब कि ब्रासलेट वो उसके ऊपर फेंक देती है, जिससे हम देखते हैं शियो फंस जाती है और वो पकड़ी जाती है। और फिर हम देखते हैं वो दोनों मामी के पास आती है। वो दोनों कहती है कि चलो देखते हैं तुम कब तक रजिस्ट कर पाते हो। मुझे लॉयल कुत्ते बिल्कुल भी पसंद नहीं है जो कि अपने मालिक के प्रति लॉयल हो। चलो हमारे अपने आप को या तो सरेंडर कर दो या हमारे हाथों मारे जाओ। हम कहता है मैं सरेंडर करता हूँ, मैं सरेंडर करता हूँ, प्लीज़ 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 मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे माफ़ कर दीजिए। देखिए मैं बहुत ज़्यादा हाई हाई लेवल का माना माना वाला बंदा हूँ, मेरे शरीर में बहुत हाई लेवल का माना है, आपको जितना चाहिए उतना मैं दे, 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 देने के लिए तैयार हूँ, प्लीज़ पर इन दोनों को छोड़ दीजिए। हम देखते हैं मोफाई कहती है कि ये साला कमीना, इसने हमें बिट्रेट किया, इसने हमें धोखा दे दिया एल्फ को, बस एक बार मुझे आज़ाद होने दो, उसके बाद देखो मैं इसका क्या हाल करती हूँ। शियो कहती है कि नहीं ये कोई बेवकूफ़ नहीं है, पक्का इसका कोई ना कोई प्लान होगा, ये बहुत इंटेलिजेंट है, हमें इसके प्लान के अनुसार चलना चाहिए। हम देखते हैं ब्लैक वाली कहती है हम्म सच में तुम्हारे अंदर से मुझे बहुत ज़्यादा हाई लेवल मतलब कि एनर्जी की एनर्जी की महसूस हो रही है, सच में हम्म क्या बात है। अगर तुमने मुझे झूठ बोला तो याद रखना तुम्हें मैं कच्चा चबा जाऊँगी। हम देखते हैं व्हाइट वाली आती है और उसके गले पे काटती है, जिससे हम देखते हैं उसकी पावर बढ़ती है। वो कहती है नहीं ये सच बोला है, इसके अंदर हाई लेवल का माना है, अगर ये हमारे डीमन क्लैन के साथ मिल जाए तो हमारे डीमन क्लैन बहुत ज़्यादा तरक्की करेगा, ये हम विचेस के लिए भी कमाल की बात है। हाँ मज़ा आ गया सच में, तुम बहुत टेस्टी हो, तो क्या तुम मेरे क्या बोलते हैं माउंट बनोगी? मैं तुम्हारे साथ दिन रात करने के लिए तैयार हूँ, बस मुझे कभी निराश मत करना, तुम बहुत डिलीशियस हो। और हमारे मेकर को उसके द्वारा पॉइंट भी मिल रहे होते हैं। हम देखते हैं हमारे मेकर का जो प्रोग्रेस जो होता है वो थर्टी टू परसेंट बढ़ जाता है, उसका थर्टी टू परसेंट हो जाता है। हमारे मेकर कहता है क्या बात है थर्टी टू परसेंट। तभी हम देखते हैं सिस्टम कहता है हाँ, और मैं चलो आपको बताता हूँ ऐसा कैसे, क्योंकि ये लोग भी क्या है एक्चुअली हाफ एल्फ है, इनके अंदर भी इनके अंदर भी एल्फ की ब्लड लाइन है, पर लेकिन डीमंस भी है, और इनका जो ब्लड लाइन जो है वो मिक्सचर ब्लड लाइन है, जिसके कारण इनका ब्लड लाइन जो है वो बहुत प्योर और बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे है, जिसके कारण आपको फ्रेगमेंट भी जो क्या है वो बहुत ज़्यादा हाई क्वांटिटी में मिलेगा। हम हमें कहते हैं क्या बात है यार, तब तो एल्फ को छोड़ो विचेस के साथ ही रहता हूँ यार, इनसे मेरा जो प्रोग्रेस है वो बड़ी जल्दी पूरा होगा। फिर हम देखते हैं वो दोनों मतलब कि जो ब्लैक वाली जो होती है वो शियो और जनरल को लेके जा रही होती है, व्हाइट वाली हमारे मेगेटर को लेके जा रही होती है। वो कहती है कि टेंशन मत लो, चलो हम तुम्हें अपनी क्वीन के आगे रिप्रेजेंट करते हैं कि जिससे वो बहुत खुश हो जाए। हम देखते हैं वो लोग हमारे मेगेटर को उसके आगे लेके आते हैं। वो लोग कहते हैं योर मैजेस्टी, हमने दो हाई लेवल के एल्फ को और इस हाई माना यूजर को भी पकड़ा है। आ, इसके अंदर हाई ज़्यादा हाई माना हाई माना यूजर है, ये बाकी एल्फ से बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, ये हमारे डीमन क्लैन के लिए काफ़ी रहेगा। और हम देखते हैं डीमन किंग को, जो एक्चुअली डीमन क्वीन होती है, और वो और कोई नहीं, वो हमारे मेगेटर की पहली प्यार मतलब कि पहली वाइफ होती है, डीमन क्वीन, ज़ॉम्बी क्वीन। वो कहती है ओह चला मैं भी देखूं। हम देखते हैं हमारे मेगेटर कहता है क्या, अरे बाप रे ज़ॉम्बी क्वीन ये यहाँ पे, एक मिनट नहीं नहीं ये तो ज़ॉम्बी क्वीन का दूसरा रूप है जो कि इस दुनिया में है, अनदर वर्ल्ड में। ओ, पर तो ये उस दुनिया में भी ज़ॉम्बी क्वीन है, इस दुनिया में भी ये एक क्वीन ही है। बाप रे आ, मुझे थोड़ा बचना होगा, मैं समझ गया इसके अंडर में ही ये सेवन एम्परर्स आते हैं। बाप रे ये बहुत पावरफुल है, मुझे नहीं पता ये मेरे साथ क्या करने की। हमें उसके आगे अपना कुत्ता बन जाता है। वो कहता है वो कहता है माई क्वीन मैं आपका स्लेव, प्लीज़ आपको मेरे साथ जितना चाहिए उतना आप मुझसे माना चूज़ सकती है। मैं आपके साथ जितना चाहिए उतना करने के लिए तैयार हूँ। मेरा नाम है शेन, आप मुझे शायन चाहो जो भी कहना चाहते हैं वो कह सकते हैं। फिर हमें राइटर बताता है कि इनके अब डीमन के लेवल के बारे में बताता हूँ। डीमन में सबसे जो नीचे लेवल आता है उसका नाम है अंधित, उसके ऊपर आता है लो, उसके ऊपर आता है मिडल जो कि हाई से भी ऊपर होता है, और उसके ऊपर आता है हाई, और उसके ऊपर आता है एम्परर लेवल मतलब, और उसके ऊपर आता है क्वीन लेवल, समझे। इस पे अभी हमारी ज़ॉम्बी क्वीन है, समझे। और फिर हम देखते हैं वो कहती है ओह शेन, जबकि तुम इन दोनों द्वारा टेस्टेड हो ही चुकी हो तो ठीक है। हम आमे कहता है my queen, my your majesty, अगर आपको बुरा ना लगे तो मैं प्लीज ये चाहता हूँ कि आप जो है इन दोनों को आज़ाद कर दीजिए। आप बहुत पावरफुल, बहुत कंट्रोलेबल है, आप जैसा सुंदर कोई नहीं है, आप लाखों में एक हैं। बस मेरी आपसे ये इच्छा है कि आप दोनों इन एल्फ्स को मतलब कि रिलीज कर दीजिए। मैं मैं चाहता हूँ कि आप इनको टॉर्चर तो कीजिए, पर टॉर्चर करके इनको जिंदा रखिएगा और इनको इनके एल्फ क्लैन में वापस भेज दीजिएगा, जिससे इनको बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी होगी, जिससे ये जीते जी ही मर जाएगी। ये सुन के डीमन क्वीन कहती है आइडिया तो अच्छा है सच में, हम्म ठीक है, तो इनके कपड़े इनको पूरी तरह से नंगा करके इनके मतलब कि क्लैन में भेजूंगी। ये सुन के ब्लैक वाली कहती है ये आइडिया बहुत अच्छा है क्वीन। और हम देखते हैं वो उन दोनों को प्रिजन में डाल देती है कि तुम लोग यहीं रहो, तुम्हें जिंदा रखेंगे, पर लेकिन टॉर्चर बहुत करेंगे। और हम देखते हैं उनको टॉर्चर करना शुरू कर देते हैं, उनके कपड़े फाड़ देते हैं वो लोग। हम तभी देखते हैं मामी कहते हैं I am really really sorry मेरी बाबू पर, लेकिन मुझे ये करना पड़ेगा तुम्हें बचाने के लिए, प्लीज। क्वीन कहती है कि आह आज मैं बहुत थक चुकी हूँ, तुम लोग शेन को लेके जाओ, इसे आराम कराओ, मैं कल आऊंगी इसके पास अपने आप को चार्ज कराने के लिए। ये सुन के वो लोग कहते हैं ठीक है। और हम देखते हैं मामे के जब जा रहा होता है वो अपने उन्हें कहता है हम्म ये जो टेरिटरी है ये बहुत पावरफुल है, पर लेकिन इन डीमंस के अंदर भी मुझे हाफ एल्फ का मतलब कि ब्लड दिख रहा है, यानी कि ये भी पहले एल्फ ही थे। हम्म लगता है कुछ तो हुआ है, पर लेकिन मुझे यहाँ पे कहीं पे भी लिन नहीं दिख रही, आखिरकार वो कहाँ है, मुझे वो कहीं नहीं दिख रही। अभी हम देखते हैं वहाँ पे दोनों जुड़वा बहनें आती है जो कि डीमंस होती है। हाँ इनके पास भी जुड़वा बहनें हैं यार, एक तो एल्फ किंगडम में, एक यहाँ पे, एक पृथ्वी पे, तीन तीन यानी त्रिकोण है यार ये तो। वो लोग कहते हैं कि अच्छा तो आप हैं मिस्टर शेन, ओ ठीक है चलिए आज रात हम आपको बढ़िया सी मसाज देंगे अपनी। हम देखते हैं वो हमारे में भी टूट पड़ती है। ब्लैक वाली कहती है कि भूलना मत, मैं तुम लोगों को इसे इंट्रोड्यूस करना भूला गई, ये दोनों क्या जुड़वा बहनें हैं और ये दोनों भी हमारे सेवन विच एम्प्रेस में से एक आती हैं जो कि बहुत पावरफुल है। ये दोनों तुम्हारे अटेंडेंस है, समझे ना, जो कि तुम्हारा ध्यान रखेगी, कोई भी काम हो तो इनसे मांग लेना। हमें देखता है क्या सेवा पानी, ओ मतलब कि मेरे घर में जो मेरी दोनों जो जुड़वा मेड्स हैं उनकी तरह, क्या बात है, यानी यहाँ पे भी एक लग्जरियस लाइफ, मजा आ जाएगा। देखते रात का सीन जहाँ पे वो लोग तो मजे करके सोच के होते हैं और मामे के चुपके जा रहा होता है कि मुझे यहाँ से चुपके से थोड़ा निकलना होगा, इस कैसल में थोड़ी इन्फॉर्मेशन जमा करनी होगी कि मैं यहाँ से बाहर हो सकता हूँ नहीं। फिर हम देखते हैं कैसल के अंदर का सीन जहाँ पे मामे के घूम रहा होता है और वो अपनी बेसिक पावर का इस्तेमाल करते हुए ढूंढने की कोशिश कर रहा होता है। वो कहता है इस डीमन किंग के कैसल के अंदर टोटल करके अट्ठारह क्या बोलते हैं बैरियर लगे हुए हैं जिससे ये एल्फ से बच सके, और सत्ताईस मेंशन है जिसके अंदर ये सेवन एम्प्रेस और उसके क्या बोलते हैं उनके फैमिलियर्स रहते हैं। हम्म मैं समझ गया, पर लेकिन उसको एक रूम खटखटा दिखता है। वो कहता है इस रूम में मुझे कुछ दिख रहा है, हाँ इसमें कुछ गड़बड़ है, चलो चल के देखते हैं। और वो अपने टेलीपैथी की पावर का इस्तेमाल करके रूम को तोड़ देता है। वो उस रूम के अंदर जाता है जहाँ पे उसे बस एक मूर्ति दिखती है। वो कहता है, ये लगता है विचेस की लाइब्रेरी है। हम्म और यहाँ पे आखिरकार है क्या? चलो देखते हैं, क्योंकि ये जगह फॉरबिडन एरिया जो है और उसको सामने एक मूर्ति दिखती है, जिसका जो मूर्ति जो होती है एकदम उसी की तरह होती है। अमामे कहता है, वेट, क्या ये एल्फ गॉड है यार? मुझे बताया गया था, पर वेट, ये मेरे जैसा क्यों दिख रहा है? ये तो हद से ज़्यादा मेरे जैसा दिख रहा है। अमेंडे उसके अमामे उसके पास आता है। वो कहता है हम्म ये एक एल्फ गॉड है, पर आखिरकार ये विचेस की लाइब्रेरी के अंदर यहाँ पे आखिरकार कर क्या रहा है? हम्म, इसके अंदर से प्योर पावर पावर मुझे मिल रही है और अकॉर्डिंग टू द मिथ के अनुसार कि दस हज़ार साल पहले यहाँ आया था ये एल्फ गॉड हम्म, और उसके बाद ये गायब हो गया था अचानक से। चलो यार, मुझे इसकी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए, मुझे इसका ओरिजिन स्टेटस जानने के लिए मुझे करना होगा। और फिर वो उसको किस करता है, वो कहता है यार कभी कभार कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। और हम देखते हैं उसको किस करता है, अपने आप को ही किस करता है। और हम देखते हैं सिस्टम कहता है ठीक है होस्ट, आपने सक्सेसफुली अपने आप को किस किया है, जिसके कारण क्या है हम आपको आपकी स्किल को बोला अपग्रेड करते हैं। और चलिए अब हम आपको लेकर जाते हैं पास्ट में। रिकॉर्ड्स के अनुसार हम बता सकते हैं कि जो एल्फ और जो डीमंस जो है वो एक ही प्लेनेट पे एक साथ बोर्न हुए थे, एक ही देश में बोर्न हुए थे, जिसके कारण वो सब एक साथ हमेशा साथ साथ रहते थे। सभी लोग एकदम बिना किसी हिचकिचाहट के, बिना किसी लड़ाई झगड़े के सभी लोग एक साथ रहते थे। पर कुछ सालों बाद एक अचानक से नेचुरल डिजास्टर आया, जिसके कारण क्या है जो दो टेरिटरीज जो है वो अलग हो गई, जिसके कारण एक एल्फ टेरिटरी बन गई और एक डीमन टेरिटरी बन गई, जहाँ पे डीमंस रहते हो। और ये नेचुरल डिजास्टर कहाँ से आया किसी को नहीं पता, पर लेकिन ये बहुत भयंकर था जिसमें लाखों करोड़ों लोग मारे गए थे। पर लेकिन उसी समय अचानक से एक उस क्रिटिकल मोमेंट में वहां पे अपीयर हुआ था डीमन गॉड, मतलब कि एल्फ गॉड वहां अपीयर हुआ था। एक ऐसा आदमी, एक ऐसा एल्फ जो कि आदमी है पर लेकिन उसकी पावर हद से ज्यादा है। उसने अकेले ही मात्र कुछ ही समय में उस नेचुरल डिजास्टर को, उस नेचुरल डिजास्टर से दोनों ट्राइब्स को बचा लिया। पर लेकिन अचानक से वो कहीं गायब हो गया, किसी को भी नहीं पता। मैं कहता है ओ अच्छा हम्म, तो अब मुझे पता चला कि आखिरकार क्यों एल्फ में और डीमंस में एक दूसरे का ब्लड है। हम्म मुझे पता चल गया क्योंकि ये लोग साथ में रहते थे तो साथ में ब्रीडिंग भी करते थे। हम्म जब भी तो इन विचेस के अंदर और डीमंस के अंदर भी एल्फ का खून है और एल्फ के अंदर भी डीमंस का खून है। अब मुझे पता चल गया। और ये नेचुरल डिजास्टर अचानक से कहाँ से आया ये भी पता नहीं चला। हम्म अब मुझे पता चल गया है सब कुछ, पर आखिरकार अब मुझे पता चला कि लिन के अंदर ये एक्चुअली कैसे आया। हम्म हम देखते हैं वहाँ पे एक औरत आ जाती है कि आखिरकार कौन है जो कि मेरी इस लाइब्रेरी में इतनी आधी रात को है। अब हमें कहता है अरे नहीं पकड़ा गया, लगता कोई आ गया है। हम देखते हैं वहां पे आती है सासू माँ, और कोई नहीं मतलब कि हमारे लिन की मॉम पृथ्वी वाली, पर लेकिन इस दुनिया में ये एक विच होती है और इसका नाम होता है ग्रीडी विच। और ये कितनी हॉट है यार कसम से। हम देखते हैं वो कहती है कि आखिरकार तुम इतनी आधी रात को मेरे इस लाइब्रेरी में कर क्या रहे हो? हम्म आखिरकार क्या तुम्हें सोना नहीं है? हम हमें कहता है वो मर सासू माँ, वो बात ही है कि फिर वो कहता है नहीं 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 सॉरी ग्रीडी एम्परर, वो बात ही है कि मैं भटक गया था और मैं गलती से यहाँ आ गया। वो अपने मन कहता है दुनिया कैसी भी क्यों ना हो यार, है तो ये मेरी सासू माँ ना, क्योंकि मेरी लिन की माँ है, वैसे दिख शक्ल बॉडी वगैरह एवरीथिंग सब कुछ उनके जैसा है, फिगर भी एकदम वैसे उनकी तरह मेंटेन है, पर लेकिन ये भी सेवन एम्परर्स में से एक आती है। सुन के वो कहती है ओ अच्छा एक मिनट, ओ ये तो तुम हो जो कि नए नए अभी हमारे यहाँ आए हो, हम्म जिसके अंदर हद से ज़्यादा माने की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है, मैं स्मेल करके सूंघ के बता सकती हूँ।
आज तुम मेरे साथ क्यों नहीं रुक जाते? मामे के कहता है, वो क्या है कि मेरी जो दोनों जो है मतलब कि जिनके जिनके साथ मैं यहाँ पकड़ा गया था, वो वो दोनों जो है, वो दोनों अपने कमरे में सो रही है तो मैं मैं मैं, मैं आ गया, मुझे नहीं पता था। ये सुन के वो कहती है, ओह बेबी लगता है मेरी बहन को तुम कुछ ज़्यादा ही पसंद आ चुके हो। कोई ना, वैसे भी वो मेरी बहन है, वो कल तुम्हें टेस्ट करेगी और मैं आज कर लूँगी ना, मैं बड़ी बहन जो हूँ उसकी। मामी कहते हैं, मोफा यार बस मैं तुम लोगों को बचाने के लिए आज फिर से अपनी सेक्रीफाइस देने वाला हूँ। बस मैं चाहता हूँ कि तुम लोग आराम से घर चले जाओ। और हम देखते हैं फिर वो जो मदर इन जो होती है मतलब कि ग्रीडी क्वीन, वो कहती है मेरी बहन सुंदरता के मामले में मुझसे ज़्यादा है, हॉटनेस के मामले में भी मुझसे ज़्यादा है, पावर के मामले में भी मुझसे ज़्यादा है, पर बड़ी बहन तो मैं ही हूँ ना। हम्म पर क्या कर सकते हैं, खैर कोई ना, आजा तुम आराम करो। तभी हम देखते हैं रूम के अंदर अचानक से रेड एंड ब्लैक कलर के क्रिस्टल निकलने लगते हैं। ये देखिए वो कहती है ये क्या लाइब्रेरी में आखिरकार ये हो क्या रहा है, ये red and black pollution crystal यहाँ से कैसे बाहर निकल रहे हैं। और फिर तभी वो वहाँ पे एक टेलीपोर्टेशन फॉर्मेशन बनाती है, जिससे हम देखते हैं वो हमारे मेन को और अपने आप को दोनों को कहीं बाहर टेलीपोर्ट कर लेती है। और हम देखते हैं वहाँ पे ब्लैक विच और व्हाइट विच भी होती है। व्हाइट वाली कहती है कि हमारी इन्वेस्टिगेशन के अकॉर्डिंग यहाँ से मतलब कि दो तीन किलोमीटर दूर तक एरिया में जितना भी जो प्योरेशन लैंड था वो पूरी तरीके से पोल्यूशन में बदल चुका है, मतलब कि इस तरीके से डिजास्टर में बदल चुका है। केवल हमारा ही नहीं, इंक्लूडिंग यहाँ तक कि विच, यहाँ तक कि डीमन क्लैन और यहाँ तक कि एल्फ क्लैन, दोनों क्लैन मतलब कि बहुत बुरी तरीके से इस तरह हो चुके हैं। मुझे डर है कि कहीं अगर इसी तरीके से चलता रहा तो हम दोनों की जो संख्याएँ हैं डीमन और एल्फ्स की, वो धीरे धीरे घटती चली जाएगी। मैं कहता है क्या वेट, क्या तुम लोग डीमन या क्या तुम लोग डीमन एल्फ लैंड के ऊपर मतलब कि प्योर लैंड के ऊपर कब्जा नहीं करना चाहते थे? क्योंकि मुझे तो विच लोगों ने कहा था, मुझे तो एल्फ लोगों ने कहा था कि तुम डीमंस जो है वो उनके पूरे प्योर लैंड के ऊपर कब्जा करना चाहते हो, वहाँ की स्पिरिचुअल पावर को, उनके रिसोर्सेज को अपना बनाना चाहते हो। सुन के हम देखते हैं जो ग्रीडी विच जो होती है वो कहती है नहीं ऐसी बात नहीं है, तुम्हें बस आधा अधूरा पता है। एक्चुअली क्या है कि हमें पता है कि हमें दुनिया को कैसे बचाना है, इसलिए तो मैंने उनके उस प्योर ट्री के अंदर मतलब कि होली ट्री के अंदर वहाँ पे अपने अंडे छोड़े थे, मतलब कि हमारे डीमन क्लैन के अंडे छोड़े थे, जिससे उनकी पावर बढ़े है, जिसके क्या हमारा जो डीमन लॉर्ड जो है मतलब कि जो रियल वाले डीमन लॉर्ड जो कि सो रहे हैं उनकी पावर बढ़ेगी और वो इस पूरे डिजास्टर को जो कि इतने सालों से होता आया है उसे मतलब कि रोक सके। क्योंकि इस डिजास्टर इस, इस डिजास्टर इस डिजास्टर के कारण ही तो हम एल्फ लैंड हम एल्फ और क्या बोले डीमंस आपस में लड़ते आए हैं। हम एक उन क्रिस्टल्स को ध्यान से देखते हैं, वो कहता है वेट, इन क्रिस्टल के अंदर से नेचुरल डिजास्टर की पावर महसूस हो रही है और according to the story line कि ये ये क्रिस्टल्स भी उसी डिजास्टर के साथ ही आए हैं। हम्म मुझे जरा एक को लेकर जरा देखना होगा और इनके कारण ही इन दोनों रेसेस के ऊपर बहुत बड़ा खतरा है। तभी हम देखते हैं जो ब्लैक वाली जो होती है ब्लैक विच, वो कहती है कि हम लोग सातों एम्पर जो है वो एक्चुअली क्या है कि हम लोग इस इस चीज को बहुत बहुत मुश्किल से रोक रहे हैं। हे कैसा रहेगा ग्रीडी एम्पर, आप जैसे आपने जैसे पहले अपने पुराने स्पेल का इस्तेमाल किया था, आपने उनको रोका था, इस जब इस डिजास्टर को सील कर दिया था, उसी हिसाब से आप वापस क्यों नहीं करते? ये सुन के वो कहती है हाँ क्यों नहीं कर सकती हूँ, पर लेकिन उससे पहले क्या मैं थोड़ी सी अपने आप को चार्ज कर सकती हूँ इस नए चार्जर की मदद से? हमामे कहता है मेरा नाम शेन है यार, चार्जर नहीं हूँ मैं कोई। हमामे कहता है, रुक जाओ, तुम्हें इसकी ज़रूरत नहीं है, रुक, मैं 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 कुछ करता हूँ। और वो अपनी वहाँ पे अपनी पावर को रिलीज़ करता है, जिससे हम देखते हैं वो पूरे आइस को वहाँ पे पूरे क्रिस्टल्स को, पूरी ज़मीन को आइस में बदल देता है। ये देखिए वो कहती है, वाह, क्या बात है, अब मेरी बारी। और हम देखते हैं वो फिर से कुछ करती है, जिससे हम देखते हैं पॉइंट जो है वो अस्सी पहुँच जाता है। पर लेकिन तभी हम देखते हैं वहाँ से बहुत सारे अंदर सोल्जर निकलते हैं। वो कहती है कि ये मिडिल ये मिडिल लेवल के अंदर सोल्जर्स ये यहाँ आ चुके हैं, लगता है इनका दिमाग खराब हो चुका है, लगता है ये इस डिजास्टर की चपेट में आ चुके हैं, जिसके कारण ये सब कुछ ये लोग कर रहे हैं। अमामे कहता है टेंशन क्यों ले रहे हो, आप लोग जरा पीछे रहिए, इनको तो मैं देख लूँगा। और अमामे अपने आप को ज़ोंबी में मतलब कि अपनी ज़ोंबी पावर को रिलीज़ करता है और एक पंच मारता है, जिससे वो सारे ही उन ज़ोंबीज को दूर फेंक देता है। अमामे कहता है शुक्र है कि मेरे पास मेरी बिलोंग लव मतलब कि ज़ोंबी क्वीन का ब्लड है और उसका पॉइजन है, जिसके कारण ये मुझे बहुत फ़ायदेमंद दे रहा है। पर लेकिन ये अभी भी खत्म नहीं हुए हैं। अब अब मेरी बारी है थंडर पावर की, मेरा थंडर का पंच झेलने के लिए तैयार हो जाओ। और हम देखते हैं उनके ऊपर एक जोरदार थंडर का पंच दे मारता है, जिसको देख के ग्रीडी एम्पर कहती है ओ माय गॉड, इसकी पावर जो है वो ऑल अराउंड हमारे लेवल के बराबर की है। सच में इसकी फ़िज़िकल स्ट्रेंथ, इसकी फ़िज़िकल एबिलिटी, इसकी फिजिक्स बहुत ज़्यादा पावरफुल है, ये एक इनविंसिबल है। अब तो मैं रुका नहीं जा रहा है इसके साथ करने के लिए, ये मेरे को बहुत अट्रैक्ट कर रहा है। सच में एल्फ के हाथ में क्या कमाल का ट्रेजर हाथ लगा है। तभी हम देखते हैं वो पूरी जगह को ही बर्फ़ में बदल देता है। हम देखते हैं ग्रीडी एम्पर जो होती है कि तुमने कंप्लीटली इस पूरी जगह को बर्फ़ में बदल दिया है। हम्म पर लेकिन फॉर्चुनेटली ये बर्फ़ जो है वो टेम्पररी है, मैजिक जब मैजिक जो है वो वो कभी भी खत्म हो सकता है तुम्हारा। हम एक वहाँ पे एक रेड ब्लैक कलर के क्रिस्टल को आइस में जमा के अपने हाथ में उठाता है। वो कहता है ये क्रिस्टल मेरे बहुत काम आएगा, क्योंकि ये उसी नेचुरल डिजास्टर के कारण बना था, इसके अंदर हाई लेवल का मुझे रेडिएशन मारा मुझे फील हो रहा है, इसके ऊपर मुझे जाके स्टडी करनी होगी। फिर हम देखते हैं हम देखते हैं कैसल के अंदर का सीन जहाँ पे हम कटर और ग्रीडी एम्पर कमरे में होते हैं। ग्रीडी एम्पर बेड पे एकदम सेक्सी तरीके से सो रही होती है। वो कहती है कि तुम्हें पता है, वो वो कहता है, शेन कहता है ग्रीडी एम्पर क्या तुम मुझे बता, तुम्हारा जो लैब जो है मतलब कि लेबोरेटरी नहीं सॉरी या लाइब्रेरी जो है उसमें क्या तुम्हें पता है कि ये पोल्यूशन डिजास्टर और क्या बोलते हैं ये सब कुछ कैसे हुआ, ये क्रिस्टल कहाँ से आया? ये सुन के वो उसे बताती है कि देखो इन सब चीज़ों के बारे में मुझे मुझे पूरी तरीके से नहीं पता, पर लेकिन तुम्हें कोई कमाल की चीज़ देखनी है तो मैं दिखा सकती हूँ। हाँ पर लेकिन मुझे इतना ज़रूर पता है कि ये सब कुछ जो है वो ओमनी पोटेंशियल जो गॉड जो है उनके द्वारा ये सब कुछ आया है, उनकी पावर के द्वारा। और वैसे भी जो प्लानट जो है हम लोग यहीं पे बोर्न हुए हैं, तो हम इस प्लानट को इसकी छोड़ भी तो नहीं सकते, हम पूरी तरीके से टेरिटरी पे कब्जा नहीं करना चाहते, इसलिए अब हम और कर ही क्या सकते हैं। मतलब कि वो कुछ ऐसी बातें करती है। अमामे कहता है यार ये घुमा फिरा की बातें क्यों करी है और ये किस बात की जन्नत दिखाने की मुझे दिखा रही है जन्नत, अरे तुमसे ज़्यादा खतरनाक खतरनाक जन्नत मैं देख चुका हूँ यार, अब तो मेरा भी मूड हट चुका है कि मैं ये सब कुछ करूँ, मेरा पूरा सेटिस्फेक्शन हो चुका है मेरा। खैर यार मुझे तो वैसे भी कोई रास्ता ढूंढ के इसको पता लगाना होगा कि ये सब चक्कर क्या है। फिर वो कहता है मेरे को याद है जब मैं इस दुनिया में आ रहा था तब मैंने लिन और बाकी उन साथों के साथ जब मैंने किया था तो सिस्टम ने मुझे एक नई एबिलिटी दी थी, वो थी टेलीपैथी एबिलिटी, जिससे मैं लिन से कॉन्टैक्ट कर सकता हूँ। चलो मैं लिन से कॉन्टैक्ट करता हूँ। और हम देखते हैं वो लिन से कॉन्टैक्ट करता है और हम देखते हैं टावर के अंदर का सीन जहाँ पे हम देखते हैं लिन के दिमाग में शेन दिखता है, जो कि शेन कुछ कर रहा होता है। ये देखिए वो कहते हैं शेन, हाँ ये क्या, ये मेरे दिमाग में ये हो क्या रहा है, ब्रदर शेन क्या तुम ठीक हो? हम देखते हैं जो नौकरानी जो होती है उसकी हरकतों को देख के कहती है कि एक मिनट लगता है मालिकिन जो है, वो मिस्टर शेन को बहुत याद करिए, जिसके दिमाग में, इनके दिमाग में सिर्फ़ मिस्टर शेन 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 ही चल रहा है। मैं कहता है लिन मैं तुमसे ज़्यादा देर तक मतलब कि पिकअप नहीं कर सकता। मैं इस वक्त एलियन इस, इस, इस रूम्स के अंदर हूँ। मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ। तुम्हें याद है कि मैं तुम्हारे भी दिमाग में एक चीज़ भेज रहा हूँ तुम जरा इसको देखो और कंप्यूटर द्वारा एनालाइज करो कि ये क्या है। ये सुन के वो कहती है भेजो। और हम देखते हैं उसको दिमाग में भेजता है कि ये क्रिस्टल के बारे में। वो कहती है ये क्रिस्टल इसके अंदर हाई हाई पोटेंशियल है। ये सच में कार्बोहाइड्रेट से बना हुआ है। इसके अंदर हाइड्रोजन की पावर बहुत ज़्यादा है। ये बहुत हाई लेवल का माना अपने अंदर प्रोड्यूस करता है और इसके अंदर इंटरनली इसका इंटरनली जो तापमान जो है वो चार हज़ार डिग्री सेल्सियस है। मामी के कहता है ओ अच्छा तुम्हारा शुक्रिया, ठीक है, अब मैं तुमसे और ज़्यादा तक बात नहीं कर सकता, पर फ़िक्र मत करो, मैं जल्द ही वापस आऊँगा, बस मेरा इंतज़ार करना। और हम देखते हैं वो टेलीपैथी को तोड़ देता है, और हम देखते हैं लिन जो होती है, वो परेशान होती है कि ब्रदर मैं यहाँ तुम भी बिलीव कर रही हूँ, प्लीज़ अपना ध्यान रखना और सेफली वापस आना। देखते हैं ग्रीडी एम्बर हमारे के पास आती है, वो कहती है, तुम ये क्या कर रहे हो, तुम क्या सोच रहे हो शेन? मैं बहुत ज़्यादा थक चुकी हूँ, आओ मुझे चार्ज करो यार, प्लीज़। मामी के कहता नहीं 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 यार, कभी नहीं कभी नहीं, बोले तो कभी भी नहीं यार, भले ये चाहे पर्सन कैसे भी क्यों ना हो, हो तो ये दिखती तो मेरी मेरी सासू माँ जी है ना, मेरे लिन की माँ है ना, आखिरकार किसी भी तरीके से हो, क्यों नहीं हो, चाहे किसी दुनिया में क्यों ना हो यार, ये मेरी लिन की माँ है, इंक्लूडिंग मेरी सासू माँ है, चाहे कैसे ही क्यों ना हो, डायरेक्टली हो या इनडायरेक्टली हो, पर लेकिन ये मेरी सासू माँ है, बिल्कुल भी नहीं यार। पर यार सेकंड स्टेज एवोल्यूशन को पाने के लिए करना पड़ेगा। भगवान प्लीज मुझे माफ करना, हो सके तो मुझे नरक में भेज देना। फिर हम देखते हैं मतलब आता है सीन शियो का, जहाँ पे हम देखते हैं वो उदास होती है, वो कहती है मुझे नहीं पता इस वक्त डीमन क्लैन में क्या चल रहा होगा, पता नहीं मेरे बाबू यानी कि शेन कर रहे क्या होगी, वो लोग उन, उस, उन औरतों के बीच में कर क्या होगी, वो औरतें उनके साथ क्या कर रही होगी, मुझे पता लगाना होगा। और हम देखते हैं वो अपनी कि किसी एल्फ पावर का इस्तेमाल करती हुए, माइंड पावर का इस्तेमाल करती हुए देखने लगती है, और वो देखती है कई सारी पोजीशन जिसको हमारा शेन उनके साथ कर रहा होता है। हम ये देखिए वो कहती है ओ माय गॉड, ये कमीनियाँ मेरे बेचारे शेन के साथ किस हिसाब से कर रही है, मैं शेन को इस तरह से नहीं देख सकती, वो लोग बस उसको एज अपने चार्जर के रूप में इस्तेमाल कर रही हैं, नहीं मैं मिस्टर शेन के बगैर नहीं रह सकती, मैं मैं जाके अभी अपनी हाई एल्फ से साथियों से बात करती हूँ और डीमन क्लैन के ऊपर जल्द से जल्द अटैक करने की कोशिश करती हूँ और शेन को बचा के लेके आती हूँ। देखते हैं ग्रीडी एम्पर का जो कि कहती है कि आह बाप रे इतना बड़ा था मैंने कभी सोचा नहीं था, पर मजा आ गया सच में, मेरी बॉडी बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्शन फील कर रही है, सेटिस्फाई हो चुकी हूँ मैं तो पूरी तरीके से, आज तक जिंदगी में कोई मुझे सेटिस्फाई नहीं कर पाया। और मामे को उसके द्वारा हंड्रेड पॉइंट मिलते हैं और हम देखते हैं जो प्रोग्रेस जो है वो फोर्टी टू परसेंट बढ़ जाता है। हमारे कहते हैं बाप रे मैं बहुत ज़्यादा थक चुका हूँ, मेरे अंडों में अब बहुत ज़्यादा ताकत नहीं बची है, प्लीज़ माफ़ करना। देखते हैं मामे के उन दोनों जुड़वा बहनों के कमरे में आता है और वो वापस सोने लगता है। तभी हम देखते हैं एक आवाज़ आती है, शेंग हम्म तुम कैसे हो, मैं के बोल रहा हूँ, मैं के, समझे। और इस वक्त लिन मेरे पास है, मैं लिन के दिमाग के द्वारा तुमसे बात कर रहा हूँ, तुमसे कुछ इन्फॉर्मेशन निकालना चाहता हूँ। हम हमें कहते हैं के साले कमीने, आखिरकार तू मेरी लिन के साथ कर क्या रहा है, उससे दूर हो, अगर तूने उसको कुछ भी किया तो मैं तेरे को कभी भी सेकंड स्टेज एवोल्यूशन का फॉर्मूला नहीं दूंगा। वो कहता है डोंट वरी डोंट वरी, देखो I know जानता हूँ, बहुत बढ़िया, तुम्हारी प्रोग्रेस बहुत ज़्यादा अच्छी चल रही है, मैं देख रहा हूँ। तुमने जो इन्फॉर्मेशन दी थी उस इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग मैं तुम्हें थोड़ा कुछ बताता हूँ। उसको बताता है कि जो तुमने क्रिस्टल के बारे में बताया था उसके बारे में मुझे कुछ पता चला है। वो ये है कि जो पोल्यूशनरी रेडिएशन क्रिस्टल जो है वो उसके अंदर हाई रेडिएशन माना पावर है जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल है, समझे। और अकॉर्डिंग टू द उसकी ओरिजिन वो हमारी दुनिया से बिल्कुल बिलोंग नहीं करता, वो एक दूसरी दुनिया से बिलोंग करता है जो कि उस उसे क्या बोलते पेनुमुला के कारण यहाँ आया है और जब वो पृथ्वी पर आया था, उसने आधी पृथ्वी को ऑलमोस्ट तबाह कर दिया था। उसने पृथ्वी के कई सारे हिस्सों को एज एक रूइंस की तरह बना दिया, एक अलग ही दुनिया बना दी है, जहाँ पे उन्होंने अलग अलग क्रीचर्स को बना दिया है। मेरे कैलकुलेशन के, मेरे कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग तीन सौ साल पहले जब ये मतलब कि हमारे यहाँ पृथ्वी पे आया था तो इसने आधी पृथ्वी को ऑलमोस्ट तबाह कर ही दिया था। ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है, इसके अंदर रेडिएशन की पावर बहुत ज़्यादा है। इंक्लूडिंग ये किसी को भी नहीं छोड़ता इंक्लूडिंग जिस जिस रूम्स में तुम हो, ये वहाँ पे भी पूरी तरीके से मतलब कि तहलका मचा देगा। इसी के कारण ही उस रूम्स में डिजास्टर आया था। शेन, याद रखना तुम्हें सेफली वापस आना है, समझे? हम मामे कहते हैं हाँ हाँ आ जाऊँगा, सेफली वापस आऊँगा। फिर हम देखते हैं मामे सो जाता है, वो कहता है तीन सौ साल, ठीक है। उस लेटर के अंदर भी मेरे पेरेंट्स ने तीन सौ साल पहले ही कुछ हुआ था, टेक्नोलॉजी अगर इन सब चीज़ों के बारे में ज़िक्र किया था, तीन सौ साल के पहले के कुछ इतिहास उन्होंने लिखी थी और इसके कारण क्या है, मेरे अंदर भी ये सब कुछ हुआ है। अगर मैं सक्सेसफुली इस चीज़ को प्योर कर लेता हूँ प्योरीफाई कर लेता हूँ तो मैं यहाँ से एक रास्ता देख सकता हूँ कि मैं पृथ्वी पर किस हिसाब से जा सकता हूँ और यहाँ के लोगों को भी मैं बचा सकता हूँ और अपने लोगों को भी मैं, मैं, मैं बचा सकता हूँ। पर फ़िलहाल अभी मुझे नहीं पता मुझे क्या करना है, पर फ़िलहाल अभी मैं थक चुका हूँ तो मुझे आराम की ज़रूरत है। देखते हैं एक आवाज़ आती है कि शेन अभी सोने का समय नहीं है, एल्फ क्वीन जो है वो मर चुकी है। तो जग जाता है और हम देखते हैं उसके आगे होती है लिन। हम आगे कहता है लिन तुम क्या एल्फ क्वीन मर चुकी है, ये कैसे हो सकता है? उन्होंने नहीं कहा था कि एल्फ क्वीन जो है वो तो इस वक्त सर्कुलेशन में है, अपनी किसी टेक्निक की प्रैक्टिस कर रही है, वो अचानक से मर कैसे गई? वो कहता है उस समय जिस समय मैं चली गई थी तब मैं उस समय एक मतलब कि एक बैरियर के यानी कि दोनों जो टेरिटरीज है, इन दोनों जो ट्राइब है, इनके बीच में एक बीच में एक टेंपल आता है। तो मैं वहाँ उस हॉल के अंदर गई थी, उस टेंपल के अंदर तो मैंने देखा था, तब मुझे वहाँ पे पता चला कि वो जो एल्फ क्वीन जो है वो ऑलरेडी डिसअपेयर हो चुकी है, मर चुकी है। लेकिन जाने से पहले उन्होंने एक मैसेज छोड़ा है तुम्हारे लिए, ये लो। ये क्रिस्टल बॉल जो है ये एक बहुत पावरफुल रेडिएशन मतलब कि रिकॉर्डर से बना हुआ है, जो कि बहुत पावरफुल है। इसमें हम अपनी कोई भी मेमोरी इसके अंदर रिकॉर्ड करके रख सकते हैं किसी दूसरे के लिए। हम मामे कहते हैं अच्छा ठीक है। और हम देखते हैं वो उस बॉल को मतलब कि उसके अंदर की पावर को अपने अंदर एब्जॉर्ब करता है, जिससे हम देखते हैं वो मेमोरी के अंदर चला जाता है। हम देखते हैं उसके अंदर देखते हैं एल्फ क्वीन को बताती है कि हमारी इस दुनिया में डिजास्टर को खत्म हुए भी ज़्यादा समय भी नहीं हुआ है, सिर्फ दस हज़ार साल ही हुए हैं और हम एल्फ की और डीमंस की जो लाइफ स्पेल जो है वो बहुत ज़्यादा लंबी है, तो हमारे लिए ये टाइम जो टाइम पीरियड जो है वो बहुत शॉर्ट टाइम पीरियड है, समझे, इसलिए ज़्यादा समय भी नहीं हुआ है। और जो डिजास्टर, ये जो क्रिस्टल रेडिएशन क्रिस्टल जो हमारे प्लानट पे यहाँ आए हैं, जिसके कारण हमारे हमारे यहाँ पे डिजास्टर आने शुरू हुए हैं। तो जिसके कारण क्या जब यहाँ पे जो धरती है वो रहने लायक नहीं बची है, तो मैंने अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए अपनी पावर को हाई लेवल पे पहुंचाते हुए एक दूसरी दुनिया का मतलब कि फाइंड आउट करने की कोशिश करी थी, मतलब कि एक दूसरी दुनिया में ढूँढने की कोशिश कर रही थी। और मैंने इस चीज़ को देखने की कोशिश की कि हम डीमंस और क्या बोलते हैं एल्फ सारे के सारे मिलकर एक साथ रह सके। से हम एल्फ पैदा हुए हैं तब से हम अपने इस प्लानट को छोड़ के नहीं गए हैं, पर लेकिन क्वीन यानी कि मैं इस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाती हूँ कि क्योंकि अब ये जगह हमारे रहने के लायक नहीं बची है, तो हमें आउटसाइड दुनिया के बाहर जाना होगा दूसरी प्लानट पे। तो मैंने ब्रेक थ्रू करके एक दूसरी दुनिया का पोर्टल खोलने की कोशिश की थी, वहाँ पे सक्सेसफुली चली भी गई, पर लेकिन वहाँ पे जो थंडर पावर फायर पावर जो यूजर्स जो है वो बहुत पावरफुल है, जिन्होंने मुझे रोक दिया।
और जिसके कारण क्या है कि मैं आधी से ज़्यादा हद से बहुत बुरी तरीके से मारी गई, मेरी बॉडी डिसअपेयर होती शुरू गई। इसी कारण मैं उस दुनिया के ब्रेक को भी नहीं कर पाया और क्योंकि अब हम सब इसी दुनिया में अटक चुके हैं। अब मामे कहता है, ओह अच्छा अब मुझे पता चला कि कार उस दुनिया के बाहर ये लोग होली स्काई रिलम किसको कहते हैं। हम्म तभी मैं सोचूं कि आखिरकार यहाँ पे इतनी पावरफुल स्ट्रॉन्ग की एनर्जी क्यों मिलती है, क्योंकि बैरियर जो है वो अभी भी खुला हुआ है, जिसके कारण क्या उस दुनिया की जो एनर्जी वो यहाँ पे आती रहती है, क्यों है ना? ये सुन के वो हाँ। तभी हम देखते हैं उनको आवाज़ आती है, तभी हम देखते हैं लिन कहती है कि अरे नहीं यार, ये एल्फ आर्मी नहीं मानने वाली, ये लोग तो सीधा अपने जनरल्स को लेकर डीमन क्लैन के ऊपर अटैक कर चुके हैं यार, हमें डिफेंसिव बैरियर को तोड़ के मतलब कि इस डीमंस को और एल्फ्स को दोनों को बचाना होगा, हमें इन दोनों के बीच में पहले शांति कायम करनी होगी। इन लोगों ने एक दूसरे को ही मार दिया तो फिर जिसके लिए एल्फ क्वीन ने अपनी जान दी थी तो फिर उस चीज का फायदा क्या? हम हमें कहते हैं तब तो हमें यहाँ हमें तब तो हमें यहाँ से निकलना होगा, उनको रोकना होगा, चलो। और हम देखते हैं उसको लेके जाता है। देखते हैं शियो को जो कि कहती है कि तुम डीमंस चुपचाप हमें हमारे शेन को, मिस्टर शेन को अभी कभी वापस करो, हम सारे हाई लेवल के एल्फ आज गोल है कि हम तुम डीमंस को प्योरीफाई करेंगे और इस पूरे डीमन को, इस पूरे डीमन रिलम को प्योरीफाई कर देंगे, जिससे ये रहने के लायक जगह बन जाए। सुन के हम देखते हैं जो ग्रिड मैंने ग्रिटी ग्रिटी विच जो है, ग्रिटी एम्परर, वो कहती है आह शेन को, अच्छा तुम्हें क्या लगता है क्या तुम शेन को हम डीमन वालों से ले सकती हो? कभी नहीं, शेन हमारे डीमन का एक हिस्सा बन चुका है, डीमन आर्मी अटैक करो इनके ऊपर। और हम देखते हैं वो लोग उनके ऊपर अटैक करना शुरू कर देती है। ग्रिटी एम्परर जो होती है वो कहती है कि मैं देख सकती हूँ तुम लोग हो बहुत ज़्यादा पावरफुल, पर हमें भी कम समझने की कोशिश मत करना, हम लोग बहुत ज़्यादा डार्कनेस से भरे हुए हैं, समझे? तभी तो हमें डीमन कहते हैं इस दुनिया के। देखते हैं उनके बीच में भी एक क्या बोलते हैं, एक बहुत पावरफुल मैजिशियन हीलर होती है जो कि अपनी पावर के, अपनी लाइटनिंग की पावर का इस्तेमाल करती है, वहाँ पे जितने भी डीमन आर्मी के जो बंदे होते हैं उन सबको एक साथ मार देती है। हम देखते हैं तभी हमारा मेकर आता है, मेकर आता है अपने हाथ में बिजली की पावर को रिलीज करता है, वो कहता है मोफाई अपने पीछे देखना, समझे? हम देखते हैं मोफाई उसको देख के बहुत खुश हो जाती है कि मेरा शेन, मेरा बाबू आ गया, ये यहाँ बैटल फील्ड में भी मेरी जान बचा रहा है, मुझे तो अब लगता है सच में मुझे इससे प्यार हो चुका है। तभी हम देखते हैं एक आवाज आती है कि शेन, कहती है शेन हमने तुम्हें, हम डीमन ने तुम्हें बहुत अच्छे से ट्रीट किया, तो भी तुमने हमें धोखा देने का क्यों सोचा आखिरकार तुम। और हम देखते हैं वो उसके ऊपर अटैक करती है, पर लेकिन हम देखते हैं जो शियो जो होती है वो बीच में आ जाती है कि अपनी बकवास बंद करो, शेन हमारा हिस्सा है। तभी हम देखते हैं मामे उसकी पकड़ लेता है, मतलब कि क्या पता है उसकी छड़ी पकड़ लेता है, वो कहता है होली मैडम प्लीज रुक जाओ, रुक जाओ, मुझे यहाँ पे तुम लोगों की इस फाइट को रोकने के लिए बुलाया गया है, रुक जाओ, तुम भी रुक जाओ। वो कहता है डीमंस, वो कहता है डीमंस और एल्फ्स प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनो, मुझे एक बात पता चली अभी अभी, समझे प्लीज इस वक्त जो सिचुएशन है वो बहुत ज्यादा क्रिटिकल है, समझे। जो हाई एवोल्यूशनरी जो रेडिएशन क्रिस्टल जो है वो पूरी दुनिया को, मतलब कि एल्फ किंगडम को और डीमन किंगडम को दोनों तरीके से पॉजेस कर रहा है। ना केवल ये दुनिया बल्कि तुम्हारी डीमन दुनिया भी बहुत बुरी तरीके से खतरे में है, समझे। और एल्फ क्वीन जो है वो मारी जा चुकी है ऑलरेडी, वो मर चुकी है, पर लेकिन उन्होंने हमारे लिए एक रास्ता बनाया कि हम लोग साथ मिलकर रह सकते हैं और किसी दूसरी दुनिया में, क्योंकि अब ये दुनिया रहने लायक नहीं बची है। और उन्होंने उन और उन लोगों ने ही मतलब कि क्या बोलते हैं एल्फ क्वीन की जान ली है, क्योंकि वो लोग ही है जो कि एक्चुअली इस पूरी दुनिया को खत्म करना चाहते हैं, इस पर राज करना चाहते हैं। ये सुन के शियो कहती है क्या इसका मतलब है ये डीमंस नहीं करना चाहते, और तुम्हारे कहने का मतलब है कि किसी दूसरी दुनिया की जो है वो एक्चुअली हमारा रियल दुश्मन है, ना कि ये डीमंस। ये सुन के वो कहता हाँ हाँ तुमने एकदम सही कहा।
ये सुन के तभी हम देखते हैं ग्रीडी एम्पर जो होती है, वो कहती है, एक मिनट, यानी तुम्हारे कहने का मतलब जो है, जो क्वीन जो है, वो एक्चुअली दूसरी दुनिया का पोर्टल खोली थी, जिसमें हम डीमंस और क्या बोलते हैं एल्फ दोनों साथ मिलकर रह सके। पर लेकिन वहाँ के जो लोग हैं, जो कि रियल दुश्मन है, जिन्होंने हम दोनों के बीच में लड़ाइयाँ शुरू की है, ये रेडिएशन क्रिस्टल वगैरह ये सब वही लेके आए हैं, वो लोग एक्चुअली हमें एक साथ लड़वा के मारना चाहते हैं, जिससे उनका काम आसान हो जाए। और तुम चाहते हो कि हम लोग इस लड़ाई को रोक दें और तुम्हारे साथ मिलकर उनसे सामना करें। हम हमें कहता है, सातों सातों एम्प्रेस में से ग्रीडी एम्पर मुझे आपसे यही उम्मीद है। सच में आप समझ गए कि मेरा क्या प्रपोजल है। वो दोनों कहती हैं, हम देखते हैं ग्रीडी एम्पर कहती है, क्या तुम्हें मुझ पर बिलीव है कि मैं इस फाइट को रोक सकती हूँ? शियो कहती है हाँ तुम्हें क्या लगता है मैं फाइट को रोक सकती हूँ? मामे कहता है, मुझे यकीन था ये फाइट तो नहीं रुकने वाली। सच में यार मैं क्या करूँ यार, इनको कैसे रोकूं? हम देखते हैं शिव जो होती है वो कहती है, तुम कमज़ोर से स्लेव, हम यहाँ गुड इंटेंशन के साथ तुम्हें यहाँ बचाने आए थे, पर लेकिन तुम एक्चुअली हमें ही धोखा दे रहे हो और डेवल्स के साथ मिले हो और तुम इस वार को रोकना चाहते हो। आज आज या तो ये डेवल्स रहेंगे या हम रहेंगे। हम देखते हैं ग्रीडी एम्पर जो होती है होती है हाँ क्योंकि लड़ाई जो है वो तो होके रहेगी, आज या तो ये रहेंगे या हम रहेंगे, आज बहुत सारे लोगों की सेक्रीफाइस जाएगी, आज देखते हैं कि कौन जीता है। हम देखते हैं मामे उठ के, तभी हम देखते हैं मामे बीच में आता है फिर से अपनी शील्ड को रिलीज़ करता है कि बस करो, मैंने कहा ना मैं यहाँ पे तुम लोगों को शांत करने आया हूँ, तुम लोगों को क्या लगता है कि मैं तुम लोगों को रोक नहीं सकता? देखते हैं मामे एक तरफ़ से तो शियो का अटैक रोक रखा होता है और एक तरफ़ से उसने डीमन मतलब की गिडी एम्पर का अटैक रोक रखा है। वो अपने मन में कहता है मेरे पास ज्यादा एनर्जी नहीं बची है, मुझे किसी तरीके से मिलकर इन दोनों को रोकना होगा या मैं क्या करूँ। हमारे कहता है तो ठीक है मुझे कुछ करना होगा। और हम देखते हैं वो सामने की तरफ़ एक जोरदार अटैक करता है और हम देखते हैं सामने की तरफ़ वो एक बहुत बड़ा मतलब कि ब्लैक होल मतलब कि एक गेट खोल देता है, एक पैसेज खोल देता है। तो कहते हैं ये क्या, ये आसमान में क्या हुआ आखिरकार, ये ये कैसा है, क्या ये किसी दूसरे यूनिवर्स का पैसेज है क्या? तो वो लोग कहते हैं ओ माय गॉड, शेम सच में बहुत पावरफुल है, मैंने कभी सोचा नहीं था कि इसके पास इतनी पावर है कि दूसरी दुनिया का पैसेज भी खोल सकता है। बाप रे, हमने कभी सोचा नहीं था, यानी हमने इसकी कुछ ज्यादा ही अंडरएस्टिमेट कर दिया। हम देखते हैं वहाँ लिन आती है, वो कहती है वाह तुमने दूसरी दुनिया के पोर्टल को तो खोल दिया, पर लेकिन ये अभी भी इसकी बैरियर से कवर है, अगर हम उड़ के भी जाए ना तो भी हम इसको ज्यादा देर तक नहीं रोक पाएँगे, तो हमें हम दोनों को साथ में जाना होगा। चलो हम लोग वहाँ के जो गार्डियन है हम उससे बात करते हैं, उसे रोकने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हमें जानते हैं कि वहाँ पे ही है हमारा असली दुश्मन जो कि ये सब कुछ कर रहा है। हम देखते हैं वो उस दूसरी दुनिया में आ जाते हैं। हम देखते हैं लिन कहती है कि ये है दूसरी दुनिया, मैंने कभी नहीं सोची थी कि यहाँ पे इतना ज्यादा पावरफुल है, और वाह यहाँ पे तो प्लेनेट भी है। हम हमें कहते हैं हाँ ये प्लेनेट भी है, यहाँ पे एल्फ और विचेस जो है वो साथ में रह सकती है। हम्म पर लेकिन यहाँ पे हमें गार्डियन से निपटना होगा, रेडिएशन बहुत ज्यादा है। तभी हम देखते हैं उनके ऊपर कोई बहुत पावरफुल बैरियर लगा देता है। ये देखिए वो लोग कहते हैं क्या हम लोग ट्रैप हो गए, ये कैसे? तभी हम देखते हैं वहाँ पे एक ऑटो बोट आता है जिसके मतलब कि पूरी तरीके से मशीन से पूरी तरीके से कवर होता है। कहता है मैं हूँ मैचा वॉरियर, समझे, वो भी बेटा कोर प्लेनेट से। वो कहता है मेरा मिशन ये है कि मैं इस प्लेनेट के सारे के सारे एनर्जी स्टोन्स को क्रिएट मतलब कि कर्ज कर दूँ, जिससे हमारे प्लेनेट की पावर बहुत ज्यादा बढ़े और तुम लोग हो वो उस दुनिया से जिस दुनिया को मैं तबाह करना चाहता हूँ। ठीक है, तो यार सबसे पहला मिशन है तुम्हें मारना। हम देखते हैं लिन कहती है कि यही है वो बंदा जिसने ये सब कुछ किया है, मतलब कि यही है जिसने रेडिएशन सुपर स्टोन्स को, रेडिएशन स्टोन्स को वहां लगाए थे हमारे प्लेनेट पे, और दोनों बीच दोनों रेसेस के बीच में लड़ाई करवाई थी। हमारे कहता है ओ अच्छा ठीक है तो मुझे इसकी वीकनेस ढूंढनी होगी, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है। वो कहता है, हमारा जो बेटा कोर प्लानट जो है, उसके जो लोग है, वो हाई एवोल्यूशनरी लेवल पे पहुँचे हुए हैं, बहुत ज़्यादा हाई एवोल्यूशनरी सिविलाइजेशन है, जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल है। तुम्हें क्या लगता है, तुम हमें रोक सकते हो, खासकर तुम्हारी इलेक्ट्रिक पावर से? मैं देख रहा था कि तुम किस हिसाब से फाइट करते हो। चलो वैसे भी तीन घंटे ही है, तीन घंटे बाद तुम्हारा जो प्लेनेट जो है वो पूरी तरीके से मतलब कि डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, उसको पूरी पावर मैं चूस लूँगा। वैसे भी देखते हैं कि तुम क्या ही कर पाते हो, आओ मुझसे लड़ो। हम देखते हैं वो वहाँ पे अपनी पावर को रिलीज़ करता है। देखते हैं जो लिंज होती है वो उसके ऊपर अटैक कर दी कि वो तुम, वो कहते हैं तुम समझते क्या हो आखिरकार हमारे प्लेनेट को, क्या क्या वो कोई चार्जर है क्या जिससे तुम अपने आप की बैटरी को चार्ज कर सकते हो? और हम देखते हैं वो उसके ऊपर अटैक करनी बढ़ जाती है, पर लेकिन हम तभी देखते हैं वो ऑटोबोट जो होता है वो उसके ऊपर अटैक करता है। वो कहता है तुम आखिरकार लो लाइफ विच, आखिरकार अपने आप को समझती क्या हो, तुम तो अभी बस अपने एवोल्यूशनरी स्टेज पे ही हो, तुम मुझे क्या है हरा पाओगी, मेरे जो पावर जो है वो तुमसे भी कहीं ज़्यादा है, तुम मेरे सामने कुछ नहीं हो, तुम एक कैपेबल अपोनेंट बिल्कुल भी नहीं हो। हम देखते हैं वो कहते हैं ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है, मेरा स्पेल इसके ऊपर काम नहीं किया। मामे कहता है उसने तुम्हें बहुत ज़्यादा गंभीर चोट दी है, एक काम करो तुम थोड़ी देर बैठो, मैं ये ये बहुत ताकतवर है, मैं जरा इससे बात करता हूँ, इससे निपटने की कोशिश करता हूँ। ये सुन के वो कहते हैं जरा ध्यान रखना, ये पता नहीं किस मटेरियल से बना हुआ है, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है, मेरे स्पेल इसके ऊपर काम नहीं कर रहे। मामे कहता है ज़्यादा से ज़्यादा कितना स्ट्रॉन्ग होगा आखिरकार, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हुआ तो कोई बात नहीं, मेरे पास इलेक्ट्रिक पावर है, मैं देखता हूँ। और हम देखते हैं उसके ऊपर इलेक्ट्रिक से अटैक करता है, पर लेकिन घंटा उसके ऊपर असर नहीं पड़ता। ये देखिए वो कहता है बाप रे सच में इसका डिफेंस तो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, ये वॉरियर तो सच में बहुत ज़्यादा हाई लेवल का बंदा है। हम देखते हैं वो कहता है सच में ये बहुत ज़्यादा यूजलेस है, तुम्हारी इलेक्ट्रिक पावर मुझमें बिल्कुल भी अटैक नहीं करेगी, पर लेकिन तुम्हारे इलेक्ट्रिक पावर में दम बहुत है, इंटरेस्टिंग हो तुम सच में। हम्म मेरा मॉनिटर भी तुम्हें डिटेक्ट नहीं कर पाया, चलो देखते हैं तुम मेरी पावर से कैसे बच पाते हो। और हम देखते हैं वो उनके ऊपर अपने हाथों से अटैक करता है। वो कहता है चलो देखते हैं तुम कब तक भाव पाओगे मेरे इस क्वांटम अटैक से। हम हमें कहते हैं बाप रे ये अपने हाथों को रिपल्सर की तरह अटैक कर पा रहा है, मैं बहुत थक चुका हूँ, मैं इस अटैक को डोज नहीं कर पाऊँगा। तभी हम देखते हैं लिन आती है अपने आगे एक एनर्जी बैरियर बनाती है, वो कहती है शेन मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करती हूँ। अभी हम देखते हैं शील्ड जो है एक्चुअली वो भी टूट ही जाती है, उस अटैक को नहीं झेल पाती। तो ये बहुत पावरफुल है, मेरी शील्ड भी इससे नहीं टूट, इससे नहीं बच पाई, सच में ये बहुत ज्यादा ताकतवर है। हम हमें कहते हैं हाँ वो तो मैंने कहा ही था यार आखिरकार इसकी ब्लड लाइन इसकी पावरफुल, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है। एक्चुअली ये एक हाईटेक एआई से बना हुआ रोबोट है जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल है। इसके अटैक मतलब कि जहाँ टारगेट हो चुके तो बस वहीं जाके लगेंगे, इसे बीट कर पाना बहुत मुश्किल है। हम देखते हैं जो लिन होती है वो अपने उन्हें कहती है शेन की ट्रू आइडेंटिटी आखिरकार है क्या यार, क्या ये पृथ्वी से आया है क्या, कहाँ से आया है ये बंदा, इसको तो हर चीज़ के बारे में पता है, ये तो बहुत इंटेलिजेंट है और ये किस एआई के बारे में बात कर रहा है, लगता है ये बहुत पावरफुल है। तभी हम देखते हैं हमारे कहता है अब मेरे पास एक ही रास्ता है, प्लीज क्या हम लोग एक दूसरे के जेनेटिक इंफॉर्मेशन जेनेटिक स्किल को एक साथ मिला लेते हैं, जिससे हम देखते हैं कोई हथियार बनेगा, उसके बाद हम इसे हरा सकते हैं। हम हम तीनों के, मतलब कि तुम्हारे पास तो दो ब्लड लाइन है, मेरे पास एक ब्लड लाइन है, हम तीनों की जो जेनेटिक एक साथ मिल जाते हैं तो हम बहुत ज़्यादा पावरफुल बन जाएंगे, हम हरा पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और हम देखते हैं वो लोग ऐसा ही करते हैं, जिससे हम देखते हैं हमारे कहते हैं बस I hope सक्सेसफुली एकदम सही से काम कर जाए। हम देखते हैं सिस्टम कहता है वार्निंग पावर जो है वो ओवरलोड हो रही है थ्री जेनेटिक इन्फॉर्मेशन हो रही है, जिसके कारण क्या है, ये बहुत पावरफुल होगा। और हम देखते हैं वहाँ पे हमारे एक मुर्गे में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। ये देखिए वो कहते हैं, मुर्गा? हमारे कहते हैं, मुर्गा? अरे बाप रे, ये कैसे, ये ये क्या है? सिस्टम साले, ये क्या है? तू क्या मेरे को मरवाना चाहता है क्या? सिस्टम कहता है एक्चुअली क्या है कि 300 सालों पहले की बात मैं बताना चाहता हूँ, डायनासोर के युगों की बात। हमारे कहता है, मेरे साथ बकचोद मत कर, सुन। वो कहता है मेरी बात तो सुनो, मुर्गा जो है वो दुनिया की सबसे ताकतवर स्पीशी में से आता है। भाई ये डायनासोर के रेस से बिलोंग करता है, तुम सबसे ज़्यादा पावरफुल बंदे हो, तुम्हें कोई नहीं हरा सकता यार, ये बहुत पावरफुल क्रीचर है, लड़ो लड़ो, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, हम तुम्हारे साथ हैं, तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। देखते हैं जो ऑटोबोट जो होता है वो हमारे मेकेटर पर अटैक करता है कि क्या मज़ाक आखिरकार, यकीन नहीं होता, तुम एक मुर्गे में ट्रांसफॉर्म हो गए, कोई ना, आज मेरे लोगों को एक रोस्टेड चिकन खाने को मिलेगा। और हम देखते हैं वो उनके ऊपर अटैक करता है, पर हम देखते हैं शील्ड से वो लोग बच रहे होते हैं। हम देखते हैं लिन कहते हैं हमें यहाँ से निकलना होगा, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है, हम इससे नहीं जीत पाएँगे। हम देखते हैं बैरियर के अंदर एक छेद हो जाता है, वो लोग कहते हैं देखो इस बैरियर में एक छेद हो चुका है, हमारे लिए यही यही मौका है कि हम रीइंफोर्समेंट को यहाँ लाके हम बच सकते हैं, तुम यही रुको मैं जरा अभी आती हूँ। और हम देखते हैं वो जाने लगती है। अब मामे के लगता है साली गद्दारी कर मैं, अबे यही छोड़ के चलेगी, अबे ये, ये मेरे को मुर्गा समझ के मेरे मेरा तंदूरी बना देगा। हम देखते हैं मामे अपनी विल की पावर का इस्तेमाल करता है उसके ऊपर, वो कहता है जरा मुझे देखने दो इसकी क्या कमजोरी है, इसकी कॉम्बैट एबिलिटी को, मुझे कम आंकने की कोशिश मत करना, हूँ मैं पृथ्वी का बंदा और स्लम एरिया का बंदा, बहुत ज़्यादा पावरफुल हूँ, तो इसलिए जरा इसकी वीकनेस देते हैं। हम देखते हैं तभी वो कहता है तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो, तुम्हारी वो औरत तो तुम्हें छोड़ के भाग चुकी है, अब तुम हमारे रोस्टेड चिकन बनोगे, आज की दावत मेरी तरफ से। और हम देखते हैं वो हमारे को मिसाइलों से अटैक करता है। हम हमारे कहते हैं हाँ मिल गई, चलो अच्छा चलो देखते हैं आखिरकार ये क्या ही कर पाएगा मेरे आगे। हम्म हम्म हाँ मैं इसका अटैक को बड़े आराम से डोज करता हूँ। अरे भाई माइकल जैक्सन का डांस करते करता है। हम्म, तभी हम देखते हैं हमारे अपने आगे एक शील्ड बनाता है, वो कहता है पर लेकिन ज़्यादा देर तक इसके अटैक को नहीं डोज पर पाऊँगा, तो इससे पहले कि रोस्टेड चिकन बन जाऊँ मुझे इसके अटैक से बचना होगा। चलो देखते हैं आखिरकार अब ये क्या ही कर पाता है अब मेरी इस अटैक से। देखते हैं उसके वो अटैक को उसके ऊपर रिफ्लेक्ट कर देता है। वो कहता है तुम मुझे बेवकूफ़ बना सकते हो, किसी और को नहीं, तुम्हें क्या लगता है क्या तुम मेरे अटैक मेरे पे रिफ्लेक्ट कर दोगे? वो अपने मन में कहता है ये बंदा बहुत पावरफुल है, इससे निपटना थोड़ा मुश्किल है, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुर्गी में होने के बाद इतना ताकतवर होगा। और हम देखते हैं वो फिर से हमारे को मिसाइलों से अटैक करता है, पर हमारे हमारे को घंटा फर्क नहीं पड़ता। हमारे कहता है अबे साले मिसाइल इतनी बड़ी है, मैं इतना छोटा सा हूँ, ये मुझ पर क्या ही काम करेगी। ये देखिए वो कहता है मुझे अंडरस्टिमेट करने की कोशिश मत करो, तुम्हारे जैसे दस चिकन को मैं एक बार में मार सकता हूँ। हमारे कहता है साले रोस्टेड चिकन हूँ, बहुत ज़्यादा पावरफुल हूँ और डायनासोर की रेस से बिलोंग करता हूँ, सच में आखिरकार समझते क्या हो। और दूसरी बात पृथ्वी से हूँ मैं। मामे कहता है ठीक है तो अब तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ। और मामे उसके ऊपर अटैक करने बढ़ जाता है। वो कहता है ठीक है तो मेरा टारगेट भी तैयार है। और हम देखते हैं वो उसके ऊपर अटैक करता है, पर मामे उसके अटैक से बच जाता है। ये देखिए वो कहता है क्या ये कैसे आखिरकार तुम कैसे बच गए। और तभी हम देखते हैं वो उसके ऊपर एक जोरदार ब्लास्ट करता है। वो कहता है मैंने कहा था ना don't underestimate the power of dragon chicken, समझे ना मैं one of the most strongest हूँ। और इसी के साथ ये एपिसोड ही खत्म होता है। I know इस वीडियो में कुछ ज्यादा ही मैंने बकचोद कर दी थी, पर फिलहाल कोई ना, अगर आई होप आपको मजा आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, नहीं तो भी चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं अगले नए वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।